नमस्कार दोस्तों, Bankers Point आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, ibps rrb po clerk की अपनी एग्जाम आने वाली है 2024 की। तो मैंने एक super concept series चलाई है जिसकी आज ये Class 2 है। इसके अंदर प्री और मेंस का ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट एक बार में ही सलीके से हम लोग सीखते हैं और उसके साथ साथ में हम प्रैक्टिस भी करते हैं अच्छे अच्छे क्वेश्चंस की। तो फ्लोर पजल का मेंस का आज का लेक्चर है जिसमें हम लोग मेंस के सभी टाइप के कॉन्सेप्ट और क्वेश्चंस यहाँ पर देखेंगे कि फ्लोर पजल में किस किस टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं। ज़्यादातर देखो आजकल मेंस में फ्लोर एंड फ्लैट आ रहा है, वो भी पढ़ेंगे, उसका अलग लेक्चर प्लान है। जैसा कि मैंने लास्ट क्लास में बताया था, चार लेक्चर लेंगे, उसमें से एक लेक्चर हो चुका है, एक क्लास हो चुकी है, सेकंड क्लास है अपनी, ठीक है। तो इस क्लास में बेसिकली अपन लोग फ्लोर पजल के जो मेंस टाइप के क्वेश्चंस हो सकते हैं, जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, वो देखने वाले हैं। तो फ्लोर बेस पजल का देखो अपन ने क्लास प्लान बनाया था, उसमें चार क्लास का प्लान बनाया था, जिसमें पहली क्लास में हमने फ्लोर पजल पढ़ा था प्री लेवल का, इसमें पूरा बेसिक भी पढ़ा था। तो वो जो अगर किसी ने बेसिक नहीं पढ़ा है तो आज की क्लास में भी उसके लिए मुश्किल हो सकती है। तो इस क्लास को जरूर देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अपने चैनल पे जाके सर्च कर लीजिएगा super concept series की फ्लोर पजल की फर्स्ट क्लास प्री के लिए। इसमें जो बेसिक्स पढ़ाए हैं उनका यूज आज की क्लास में भी होगा, क्योंकि प्री में जो बेसिक्स सीखते हैं उन्हीं को यूज करके मेंस के भी क्वेश्चन अपन लोग सॉल्व करेंगे। इसमें मैंने हर टाइप के प्रश्न आपको यहाँ पर सॉल्व कराए थे। आज भी मेंस की क्लास लेंगे, इसमें फ्लोर पजल के अंदर ही ये Class 2 है, इसमें मेंस टाइप के सारे क्वेश्चंस यहाँ पर देखेंगे अपन लोग, ठीक है। इसके बाद में क्लास 3 और 4 आएंगी। क्लास 3 में फ्लोर एंड फ्लैट देखेंगे प्री के लिए, और क्लास 4 के अंदर फ्लोर एंड फ्लैट देखेंगे मेंस के लिए। और चार क्लासेज में अपना फ्लोर बेस्ड पजल हर टाइप से कंप्लीट हो जाएगा, बिल्कुल बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक, ठीक है भाई। अब टॉपिक पे जाने से पहले एक छोटी सी जानकारी दे देता हूं कि मैं 25 जून को रात 8 बजे आप सभी बच्चों के लिए एक बहुत ही स्पेशल अनाउंसमेंट लेके आ रहा हूं। तो Bankers Point YouTube Channel पे 25 जून रात 8 बजे मेरे साथ में लाइव जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके अलावा कुछ बच्चे जो आरआरबी के लिए dedicated batch, live batch join करना चाहते हैं, या फिर एक साथ बहुत सारा कंटेंट चाहते हैं, सर मैनेज्ड वे में कंटेंट मिल जाए सारा प्रैक्टिस के लिए भी और आपके लेक्चर्स भी मिल जाएं, बाकी सब्जेक्ट के लेक्चर भी मिल जाएं, तो आप मेरे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। एक नोट बता देता हूँ कि मेरे कोर्सेज सिर्फ और सिर्फ Bankers Point 2.0 एप्लीकेशन में मिलते हैं, बाकी कहीं से आप लोग लोगे तो वहाँ पे मतलब ऑथोराइज्ड कंटेंट नहीं है। कई ऐसी जगह है जहाँ पे लिंक्स वगैरह मिल जाएंगे, जहाँ पे आपको मेरा नाम लिखा मिल जाएगा, तो वहाँ उनके चक्कर में ना पड़े। अपनी ऑफिशियल एक ही एप्लीकेशन है Bankers Point 2.0 ऐप स्टोर से उसको डाउनलोड कर ले, वहीं से ही सारा आपको कोर्सेज वगैरह मिलेंगे। 25 जून से ही मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए एक नया बैच लेके आ रहा हूँ, तो आप लोग ये चार तरीके के बैचेज हैं, इनको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। इन सभी बैचेज में मैथ्स और रीजनिंग की लाइव क्लासेज मैं लेने वाला हूँ, बाकी सब्जेक्ट का सारा आपको रिकॉर्डेड कंटेंट मिलेगा। लाइव क्लास में नहीं, लाइव क्लास सिर्फ मेरी मिलेंगी मैथ्स और रीजनिंग की। मेरे पुराने जितने भी बैचेज हैं और आरआरबी के लिए एक स्पेशल बैच मैंने चलाया था 22 जनवरी थे, उसमें बहुत डिटेल में पढ़ा हुआ है, उसके भी सारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल जाएंगे। और पूरा का पूरा नया सिलेबस 25 जून से लाइव भी पढ़ाने वाला हूँ, तो लाइव बैच भी है और कॉम्प्लीमेंट्री आपको पूरा कंटेंट भी दे रहे हैं, ताकि कोई होशियार बच्चा हो जो सोचे कि भाई मैं पहले ही सारा पढ़ लेता हूँ या फिर कुछ टॉपिक अच्छे समझ में नहीं आ रहा तो रिकॉर्डेड में देख लेता हूँ, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगी आप लोगों की। अभी इस पर मैंने डिस्काउंट लगाया हुआ था फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो वो हंड्रेड स्टूडेंट्स तो यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं, क्योंकि पिछले दो वीडियोस में अनाउंसमेंट चल रहा था बैच का। तो अभी बच्चों की रिक्वेस्ट पर, क्योंकि फ़ोन आ रहे हैं कि सर हमें हम ज़्यादा फीस थोड़ी देंगे, तो यहाँ पर मैं इसमें हंड्रेड सीट और प्लस कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये 200 सीट तक अब ये डिस्काउंट चलेगा, जिसमें जो भी फीस पिछले पेज पर आपको दिख रही थी उस पर ट्वेंटी परसेंट का ऑफ मिलेगा, ठीक है। इसमें आपको कूपन कोड लगाना है फर्स्ट हंड्रेड, ठीक है। अब ये लास्ट यहाँ पर कूपन आप लोगों का वो हो रहा है, एक्सटेंड हो रहा है, इसके बाद में कोई भी एक्सटेंशन नहीं होगा इसके अंदर, ठीक है। 200 स्टूडेंट्स को मिल जाएगा, उसके बाद में जो भी आएगा पूरी फीस आपको पे करनी होगी, क्योंकि देखो हर चीज़ एक लिमिट में ही कर सकते हैं, उसके बाद में बहुत सारी चीज़ें मैनेज करनी होती है, आप लोगों को पता ही है कोचिंग में। तो अभी 100 बच्चों को और मैं यहाँ पर डिस्काउंट यहाँ पर दे रहा हूँ, तो फर्स्ट हंड्रेड कूपन कोड लगा के आप ये कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो आरआरबी के लिए, ठीक है। इसमें कई बच्चों का एक बार दो फ़ोन आया था ऑफिस में कि वैलिडिटी कितनी रहेगी, बारह महीने की वैलिडिटी रहती है इसके अंदर, मैं यही बता देता हूँ, ठीक है। और लाइव क्लासेस भी होंगी और आपको पुराने रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिल जाएंगे, काफ़ी कुछ मिलेगा, प्रैक्टिस मटेरियल वगैरह वो आप चेक कर लीजिएगा। आप लोगों को जो ये क्लासेज हो रही हैं इनके क्लास नोट्स चाहिए तो टेलीग्राम पे हम लोग ऐसे के ऐसे क्लास नोट्स देते हैं, जो यहाँ पे मैं क्वेश्चन सोल्व करूँगा, ठीक है, उनके सॉल्यूशन वगैरह, जो यहाँ पर बोर्ड पे जो स्लाइड चलेंगी ना वो ऐसी कैसी स्लाइड आप लोगों को नोट्स के रूप में मिल जाएंगी टेलीग्राम के ऊपर। उसके लिए आप लोगों को ये क्यू आर कोड स्कैन करके टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा, या फिर ये at the rate Anshul sir लगा के टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। पहली वाली क्लास के क्लास नोट्स अपडेट हो चुके हैं, इस क्लास के भी इस क्लास के कुछ घंटों बाद हो जाएंगे। अब अपने मुद्दे की बात पे आ जाते हैं। फ्लोर पजल का हम लोग क्या देखने वाले हैं, मेंस के क्वेश्चंस। मेंस के क्वेश्चन की सबसे बुरी बात यह है कि इतने बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं। अब मोबाइल की स्क्रीन, कंप्यूटर की स्क्रीन बड़ी छोटी पड़ जाती है इनके लिए, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूंगा अच्छे से आप लोगों को समझा पाऊँ। अगर मान लो किसी बच्चे को हिंदी में पढ़ना है, यहाँ पर नहीं दिख पा रहा है हिंदी में अच्छे, तो नोट्स के अंदर आपको दिख जाएगा। जब मैं सोल्व करूंगा इस क्वेश्चन को तब आपका थोड़ा साइज बढ़ जाएगी, क्योंकि तब अपन एक ही लैंग्वेज के अंदर क्वेश्चन को रखने का प्रयास करेंगे। आगे के क्वेश्चंस में जहाँ पे छोटे क्वेश्चंस होंगे कुछ, वहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों भी रखेंगे, लेकिन हिंदी आपको एक बार ज़रूर भी दिखा दूंगा। जैसे ये जो इसके ऊपर बेस्ट क्वेश्चन है सबकी हिंदी इंग्लिश है, यहाँ पर भी हिंदी इंग्लिश है। इसमें देखो सिर्फ इंग्लिश इंग्लिश यहाँ पे लेनी पड़ी क्योंकि बहुत बड़ा क्वेश्चन है। उसके बाद में अगर मैं जाता हूँ, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसमें थोड़ी सी अपने को टेक्स्ट कम है तो यहाँ पर मैंने थोड़ा साइज बड़ा कर लिया है, लेकिन हिंदी में यहाँ पर भी नहीं ले पाया। लेकिन अगर कहीं ले पाऊँगा हिंदी, जैसे इस क्वेश्चन में मैं हिंदी ले पाया तो यहाँ पर मैंने साथ में हिंदी ले ली। तो कोई भी बच्चा ये ना सोचे हिंदी वाला कि सर आप हिंदी में क्यों नहीं करा रहे। देखो मेंस के क्वेश्चन है थोड़े बड़े होते हैं, ठीक है, तो थोड़ी सी इसमें साइज की दिक्कत होती ही है, है ना।
तो नोट्स जब आप डाउनलोड करोगे तो पूरा अच्छे से दिखेगा आप लोगों को, तो टेलीग्राम पे जाके नोट डाउनलोड कर लेना, वहाँ पे और भी अच्छे से क्वेश्चन दिख जाएगा। अभी आप हिंदी वाले एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं साइड में हो जाऊँगा, ठीक है। बाकी मैं इंग्लिश में तो आप लोगों को समझाने वाला हूँ ही। अब देखो मेंस के क्वेश्चन में थोड़ा सा देखो, ऐसे नहीं कि थोड़ा देखा और चले गए, थोड़ा धैर्य से देखना पड़ेगा। समय अपने पास में ठीक ठाक होता है मेंस के अंदर, क्वेश्चन भी अच्छे खासे आते हैं। आरआरबी से थोड़ा सा प्लस लेवल ही पढ़ा रहा हूँ मैं इस यहाँ पर, आरआरबी लेवल के भी पढ़ाऊंगा आपको, मैं बता दूंगा बिल्कुल आरआरबी लेवल है, थोड़ा सा प्लस लेवल भी पढ़ाऊंगा। अब जैसे कि ये क्वेश्चन है, हर टाइप के क्वेश्चन आएंगे देखना, इसमें बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। इस क्वेश्चन के माध्यम से आप लोग है ना वैकेंट फ्लोर का सारा कॉन्सेप्ट सीख जाएंगे, ठीक है। मेंस लेवल का क्वेश्चन तो क्वेश्चन होगा, प्री लेवल में भी अगर कहीं पे कोई कॉन्सेप्ट अगर ऐसा घुसाता है वो, तो वो बहुत अच्छे से वैकेंट फ्लोर का कॉन्सेप्ट आप लोग सीख जाएंगे। तो ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। देखो भाई क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं अपने से, भाई हिंदी वाले अभी साथ साथ में थोड़ा सा पढ़ लेना स्पीड से, ठीक है, फिर अगली स्लाइड पे इंग्लिश में ही आएगा क्वेश्चन। देखो भाई ये मैंने क्वेश्चन होमवर्क में भी दिया था आपको लास्ट क्लास के अंदर, उम्मीद है आप लोगों ने ट्राई किया होगा, तो जिनसे हो गया बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ वो यहाँ पर देखें। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है Shivam, Bhavya, Priya, Ankita, Aastha, Shivani, Bhanu and Pooja, eight people are living on nine different floors of a building but not necessarily in the same order. The lowermost floor of the building is ground floor and the floor above the ground floor is numbered 1 and so on till the topmost floor number is 8. और यहाँ पे देखो टोटल क्या बोला गया है, कितने लोग हैं, ठीक है, Shivam, Bhavya, Priya, Ankita, Aastha, Shivani, Bhanu, Pooja, eight people are living on nine different floors. यहां पर जैसे ही आठ लोग हैं, नो फ्लोर बोल रहा है, तो एक फ्लोर वैकेंट हो गया ऑटोमेटिकली। आगे लिख के दे भी देगा ये, लेकिन एक कॉमन सेंस की बात हो गई, एक फ्लोर वैकेंट हो गया। लेकिन एक बात और इसमें समझने वाली है, यहाँ पर कई बच्चे गलती क्या करेंगे कि सर नाइन डिफरेंट फ्लोर बोलते ही फ्लोर पजल में बोलेंगे सर नो फ्लोर है, एक दो तीन, बड़ा एग्जामिनर शातिर होता है मेंस मेंस के टाइम पे या प्री में भी होने लग गए, ऐसे नो फ्लोर बना देंगे। जिस बच्चे ने यहाँ ये कर दिया उसका मामला गड़बड़ यहीं हो गया, आगे कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आगे तुम लोग उलझते चले जाओगे। बस इतनी सी गलती, इतनी छोटी छोटी बारीक चीज़ों के ऊपर भी है ना अपने को ध्यान देना है, क्योंकि ये छोटी सी गलती भी पूरा क्वेश्चन टाइम पूरा पेपर गड़बड़ कर सकती है अपना। यहाँ पर देखेंगे, देखो क्वेश्चन ने साफ साफ बोला है कि नौ लोग हैं, आठ लोग हैं, नौ फ्लोर पे रहते हैं, लेकिन आगे ध्यान देना, जनरली ऐसा होता नहीं, अपनी आदत बन गई होती है एक से लिखने की। लेकिन देखो इस क्वेश्चन में क्या बोला है, इसने बोला है the lower most floor of the building is ground floor.
And the floor above the ground floor is numbered as 1. Generally अपन जो क्वेश्चन देखते हैं वहां पे क्या लिखा हुआ मिलेगा कि ground floor is first, second, फिर उसके बाद में से तो ग्राउंड फ्लोर, इसने बोला ग्राउंड फ्लोर को मैं अलग ग्राउंड फ्लोर ही बोलूंगा, उसके ऊपर वाले को मैं क्या बोलूंगा, एक नंबर बोलूंगा। फिर बोला and so on till the top most floor is number is 8, और टॉप मोस्ट फ्लोर को मैं 8 नंबर ही बोलूंगा। फ्लोर 9 है लेकिन नंबरिंग 8 तक ही है। कैसे? इसने ग्राउंड फ्लोर को ग्राउंड फ्लोर ही बोल दिया, उसके बाद में 1 2 3 4 5 6 7 8। एक तो स्टार्टिंग में ये गलती हो सकती है इंसान से, तो ये छोटी सी बात है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब ये वाली चीज तो प्री में भी कर सकता है एग्जामिनर, तो इस क्वेश्चन से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, वो सीखना है, अपना क्लास का मकसद होता है सीखना, ठीक है। और एक चीज और बताए तो ये super concept series के बाद में ना फ्लोर पजल की 4 क्लासेज हो जाएंगी अपनी, उसके बाद में आपको ना कोई क्लास व्लास देखने की जरूरत नहीं है, आप प्रैक्टिस करो बस। एक बार में जो पढ़ने एक टीचर से जो चाहिए होता है ना वो सारा दे दूंगा मैं 4 क्लास के अंदर ही, उसके बाद में आपकी प्रैक्टिस ही काम करेगी, ठीक है। तो ध्यान से देखना, सब कुछ यहाँ पे सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो एक ही छोटी सी बात थी, मैंने थोड़ा सा इलेबोरेट इसलिए किया कि ऐसी गलती हो जाती है जनरली, और आप में से कई लोगों ने होमवर्क में ट्राई किया होगा तो ऐसी गलती कर, करी भी होगी, ठीक है। जिसने करी है वो कमेंट करके बताइएगा सर मुझसे हुई है, तो बाकी बच्चों को भी पता लगे, ठीक है। ये हो गया। Among these 9 floor there is a vacant floor, वो तो अपने को वैसे ही पता लग गया था कि वेकेंट फ्लोर है, 9 फ्लोर में से क्या वेकेंट फ्लोर है। And so on till the top, ये हो गया। In this building each one of them like different brands clothes, Hugo Boss, ठीक है, Lacoste, Calvin Klein, Louis Vuitton, Gucci, Nike, Hollister, American Eagle, ठीक है, ये सारे के सारे क्या है ब्रांड इनको पसंद है, ठीक है, अजीब अजीब से ब्रांड इन सब लोगों को पसंद है भाई। तो वैसे क्वेश्चन देखने में तो ऐसा लग रहा है सर एक वेकेंट फ्लोर है, 8-9 लोग हैं, 8-9 वेरिएबल है, ये तो कौन सा, ये तो प्री टाइप नहीं। जब क्वेश्चन के अंदर जाऊँगा ना ट्रिकी क्वेश्चन है थोड़ा सा मेंस टाइप का, ठीक है। तो यहाँ तक ये छोटी सी जानकारी अपने को दी हुई थी। अब मैं आगे जा रहा हूँ और इस यहाँ पर सोल्व करूँगा। देखो ये खाली पेज अपन डिलीट कर देते हैं ताकि नोट्स में अपने दिक्कत ना आए। ये आ गया भाई, ठीक है। सबसे पहले हम लोग फ्लोरिंग बनाएंगे। आपको इतना सुंदर और टाइम लगा के फ्लोरिंग बनाने की जरूरत नहीं है, मैं यहाँ पर थोड़े सलीके से बनाऊंगा, ठीक है, ताकि इतनी मेहनत से क्वेश्चन कर रहे हैं तो अच्छे से दिखे सब कुछ। उम्मीद है सबको दिख रहा होगा सब कुछ, ठीक है भाई, दिख रहा है। 9 फ्लोर बनाने हैं भाई, ठीक है, समझते चले जाना, कंसेप्ट समझ गए तो फिर सारी चीजें आप लोग कर लोगे। देखो यहाँ पे फ्लोर नंबर्स वगैरह लिखूंगा, यहाँ पर नाम लिखूंगा, यहाँ पर ब्रांड का नाम लिखूंगा, और दो केस अगर बनते हैं तो दो केस की संभावना रखूंगा। ठीक है, तो ये नीचे नीचे वाले फ्लोर को ग्राउंड फ्लोर बोलेंगे। फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नंबर तक ये चलती जाएगी कहानी अपनी। ठीक है, यहाँ तक क्वेश्चन अपन लोग पढ़ चुके हैं, अब यहाँ से काम का पढ़ते हैं। ठीक है, ये भी मुझे हटा देना चाहिए था इस स्लाइड के लिए, यही रखता तो थोड़ा बड़ा दिख जाता आपको। अगले क्वेश्चन से ये हो जाएगा, इस क्वेश्चन में मुझे ध्यान नहीं रहा था। ठीक है, चलो अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है ध्यान से समझेंगे भाई। There are four person who live between the one who likes Calvin Klein and Ankita who lives immediately below the one who likes Gucci. अब देखो कई बार ऐसे बहुत सारी चीजें एक ही लाइन में दी होती है तो भी एक ही सेंटेंस में दी तो भी बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अपने को क्या करना है, टुकड़ों के अंदर आराम आराम से सोचो। बोला there are four person who live between the one who likes Calvin Klein and Ankita. तो केल्विन क्लाइन ब्रांड को देखो मैं सी के लिखूंगा, देखो थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन की कमी है, थोड़ा साइड में होकर लिखूंगा। और अंकिता के बीच में चार लोग रहते हैं, लिख दिया भाई। ये ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, ठीक है। फिर बोला अंकिता के बाद में हु बोल रहा है, मैंने पिछली लेक्चर में भी समझाया था Class 1 के अंदर कि हु हमेशा लास्ट पर्सन के लिए आता है। अभी फिर बोल रहा हूँ हु हुज हुम ये हमेशा लास्ट पर्सन के लिए आता है, उससे जस्ट पहले जो होता है। एंड और बस्ट शुरुआत वाले पर्सन फर्स्ट पर्सन के लिए होता है, ठीक है। हु किसके लिए, अंकिता के लिए आ रहा है। Who lives immediately below the one who likes Gucci, तो ये गुच्ची वाले के जस्ट नीचे रहेगी, तो अंकिता के ऊपर कौन रहेगा, गुच्ची रहेगा, ठीक है। ध्यान रखना ये दोनों आपस में रहेंगे, लेकिन ये गुच्ची का जो रिलेशन है वो अंकिता के साथ ही है, ठीक है। तो ये अपन ने शांति से लिख दिया। अभी तक इसमें कहीं कुछ नहीं कर सकते हैं अपन, नो फ्लोर है, कहाँ क्या रखोगे बहुत केस बन जाएंगे। साइड में रखते हैं इन्फॉर्मेशन को, यही तरीका होना चाहिए आपका भी एग्जाम में करने का कि एक बार इन्फॉर्मेशन को अपन ने साइड में रख दिया, अगर कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो डायरेक्ट डायग्राम में नहीं जा रही तो उसको साइड में रख दो, ठीक है। देखो अभी मैं सोल्व करूंगा, मेरे को टाइम लगेगा, मैं आपको समझाऊंगा एक एक चीज़, तो ऐसा नहीं कि एग्जाम में इस ये अप्रोच गलत है, इससे टाइमली क्वेश्चन नहीं होगा। टाइमली क्वेश्चन इसी से होगा और श्योर होगा, बस आपका पेन जल्दी जल्दी चलना चाहिए और दिमाग जल्दी जल्दी चलना चाहिए, ये आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ मैं आपको एक एक पॉइंट समझाने का प्रयास करूंगा। आगे आ जाते हैं, Shivani likes immediate, Shivani lives है, सॉरी लाइक्स नहीं, Shivani lives immediately above the one who likes Lacoste, ठीक है। तो शिवानी अबव रहेगी लेकोस्टे के, इमीडिएट अबव रहेगी। तो एक मैडम है अपने शिवानी मैडम, ठीक है, ये ये लो लेकोस्टे ब्रांड है, इसको पसंद करने वाले के जस्ट ऊपर रहेगी। ठीक है, तो लेकोस्टे को एल ए सी लिख देता हूं मैं। ठीक है, जब देखो ये ऊपर नीचे फिक्स नहीं होता है तब मैं ये लगा देता हूं कि ऊपर नीचे भी हो सकते हैं। जब अगर नॉर्मल लिखा हुआ है इसका मतलब ये फिक्स है, ये नीचे ये ऊपर। ठीक है जी, आ गया। अभी तो कुछ कंफर्म नहीं है। There are four person who live between the one who likes Louis Vuitton and Aastha. एक ब्रांड है लुइस वीटन, एल वी लिख देता हूं जिसको मैं, ठीक है, और आस्था के बीच में चार लोग रहते हैं, आस्था और लुइस वीटन, ये जो ब्रांड है एलवी, इनके बीच में चार लोग रहेंगे, तो आपस में ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, लिख दिया। अभी तक यहां कुछ नहीं लिख सकते, तो आगे बढ़ते रहो आप। The one who lives floor number one likes Calvin Klein, ठीक है, जो फ्लोर नंबर वन पे रहेगा उसको लाइक होगा ब्रांड केल्विन केलिन, सी के लिख देता हूं। ठीक है, अब अगर मान लो किसी ने बच्चे ने यहाँ से वन नंबरिंग फ्लोर लगाई होती तो यहाँ लिख देता, वो यहीं से गड़बड़ घोटाला चालू हो जाता उसका, इसलिए ये ग्राउंड फ्लोर नंबरिंग है, नंबरिंग सबसे पहले सही होनी चाहिए। ठीक है, कभी कभार ऐसा होता है, लेकिन थोड़ा ध्यान रखेंगे, दिमाग को अटेंटिव रखेंगे तो काम हो जाएगा अपना। ठीक है, तो ये इतना काम बन गया अपना। अब यहाँ से फिर मुझे दिखा कि ये सर हो सकता है। एक बात और ध्यान रखना, मैंने पिछले लेक्चर में बताया था, यहाँ लिखना भूल गया कि एक फ्लोर इसमें वैकेंट है, ये इंडिकेट कर देना कि भाई एक फ्लोर इनमें से वैकेंट है, आठ ही लोग रहेंगे। अब देखो कई बच्चे यहाँ पर ये गलती कर सकते हैं कि सीके और अंकिता के बीच में कितने लोग हैं, चार तो नीचे तो हो नहीं सकते, तो आप वो क्या करेंगे। अच्छा एक चीज और है, ये जब भी कोई वैकेंट फ्लोर होता है ना, मैं यहाँ पे लिखना भूल गया कि जहां पे फ्लोर होता है ना वहां तो सीधा सीधा ये निशान लगा रखा है, जहां पे पर्सन होता है वहां पे अलग चीज होती है। मैंने लास्ट लेक्चर के अंदर आपको अच्छे से बेसिक समझाया था, लेकिन मान लो कोई बच्चा वहां पे नहीं था तो मैं फिर से समझा देता हूँ। जैसे मान लो ए और बी के बीच में एक पर्सन बैठा हुआ है, ये रहा, यहाँ कोई भी बैठ सकता है, लेकिन मान लो एक फ्लोर वैकेंट है और मान लो यही वो वैकेंट हो गया तो ए और बी में अब तो जीरो लोग बैठ गए। तो ऐसा भी हो सकता है कि जैसे ए सी बी ऐसे बैठ गया तो एक ही फ्लोर का गैप और एक पर्सन भी बैठ जाए। कई बार ऐसा भी हो सकता है ए के नीचे एक वैकेंट आ गया, फिर सी बैठा, फिर बी बैठा, अभी भी ए और बी के बीच में व्यक्ति एक ही बैठा हुआ है लेकिन फ्लोर दो है। तो फ्लोर जब होता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो सेम ही लिखना होता है कि भाई फ्लोर का बीच है। लेकिन जब पर्सन होते हैं तब अपने को ध्यान देना है। तो यहां पर क्या लिखा था, लिखना चाहिए था अपने को, अब लिख लेते हैं देर आर फोर पर्सन। ठीक है, तो यहां पर पर्सन लिख देना कि चार पर्सन होने चाहिए, सिर्फ फ्लोर की बात नहीं है। फ्लोर हो तब चाहे कुछ भी मत लिखना, ठीक है, पर्सन लिखना। ठीक है, अब यहां देखना आस्था और ये जो एलवी के बीच में कितने थे, देर आर फोर पर्सन, ये भी पर्सन थे भाई, चार लोग होने चाहिए, ठीक है, फ्लोर नहीं। ये तो इमीडिएट फ्लोर पे रहता है, इमीडिएट ऊपर नीचे रहता है, तो इसमें वैकेंट का कोई रोल नहीं है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन पे अपने। अब कई बच्चे ऐसे गलती कर देते हैं, पर्सन अगर नहीं लिखते वैकेंट का कॉन्सेप्ट उनका क्लियर नहीं होता, जो मैंने लास्ट लेक्चर में और भी डिटेल में बताया है, शुरू के 40 मिनट में वही पढ़ाया था मैंने बेसिक, वो पढ़ लेना अगर किसी को वैकेंट। यहाँ देखो अगर सीके यहाँ पर है तो 1 2 3 4 छोड़ के कई बच्चे यही अंकिता को मान लेंगे, बस यही केस मान लेंगे, इसमें बोलेंगे 4 पर्सन रह गए। अब सोचो अगर इनके बीच ही कोई वैकेंट फ्लोर आ गया तो बताओ ये कंडीशन गलत हो गई कि नहीं हो गई? हो जाएगी। तो यहां पर दो कंडीशन यहां से बन सकती है अपनी सीके की। अगर मान लो कोई भी फ्लोर वैकेंट नहीं होता है तो 1 2 3 4 यहां पर अंकिता आ जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर अब इनके बीच में कोई फ्लोर वैकेंट रह जाएगा तो 1 2 3 4 5 यहां अंकिता आएगी। मैंने एज्यूम कर लिया कि या तो इनके बीच में वैकेंट फ्लोर होगा या नहीं होगा, दो कंडीशन। वैकेंट फ्लोर होगा तो ये कंडीशन बनेगी, नहीं होगा तो ये नहीं होगा तो ये कंडीशन बनेगी, होगा तो ये कंडीशन बनेगी। तो वैकेंट फ्लोर का ध्यान रखना है। तो ऐसे इसके एक केस नहीं है, दो है, कई इसी में निपटाने के चक्कर में रहेंगे और नहीं निपटेगा तो फिर वो क्वेश्चन उलझ जाएगा। अगर वैकेंट का सही पर्सन और वैकेंट पर्सन और फ्लोर में, वैकेंट फ्लोर वाले में अगर आप लोगों को डिफरेंस नहीं पता है तो दिक्कत आ सकती है। बहुत ही आसान तरीके से अपन ने देख लिया, यहाँ पर दो केस यहाँ पर बन रहे थे तो मैंने बना दिए। अंकिता के जस्ट ऊपर गुच्ची होगा, यहाँ गुच्ची हो जाएगा, यहाँ गुच्ची हो जाएगा, ठीक है। इस वाले केस में देखना भाई, इस वाले केस में इनके बीच में तो वैकेंट फ्लोर नहीं हो सकता, तो ये वैकेंट होगा या ये होगा, आगे पता लग जाएगा कौन सा वैकेंट होगा। अभी आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन मतलब Pooja lives on the ground floor. Pooja madam जो है ना वो ग्राउंड फ्लोर पे रह रही है, तो पूजा मैडम को ग्राउंड फ्लोर पे बिठा दिया, ठीक है। तो पूजा मैडम यहां पर क्या हो गई, ग्राउंड फ्लोर पे बैठ गई। अब इस केस में देखो दिमाग लगा लेना, इन दोनों के बीच में तो कोई फ्लोर खाली हो नहीं सकता, वैकेंट हो नहीं सकता, अपन ने पहले एज्यूम कर लिया है, तभी तो चार पर्सन होंगे। यहाँ गुच्ची बैठा हुआ है तो फ्लोर होगा ही नहीं, यहाँ पूजा बैठी हुई है तो इसमें वैकेंट फ्लोर ये होगा, तो वैकेंट को मैं ऐसे क्रॉस मारूंगा तो मार दिया यहीं पे। इसमें तो कैसे मेरे को वैकेंट फ्लोर का ही पता लग गया कि वैकेंट फ्लोर कहाँ है। आगे चलते हैं, इसमें नहीं पता चला अभी, इसमें इनके बीच में होगा, कहीं भी हो सकता है। Shivani lives on an odd number floor who doesn't like Nike, ठीक है। जो शिवानी मैडम है ना ओड नंबर पे रहेंगी, ये जो शिवानी है ना ये ओड नंबर फ्लोर पे रहेंगी और इनको नाइकी पसंद नहीं होगा, ठीक है।
चलो जी आगे बढ़ते हैं, अभी तक इससे कुछ नहीं उखड़ेगा। There is only one floor between Bhanu's floor and vacant floor. Vacant floor और भानु के फ्लोर के बीच में एक फ्लोर का फर्क होगा, पर्सन का नहीं फ्लोर का फर्क होगा। ये वेकेंट फ्लोर है, एक छोड़ के यहाँ भानु आना चाहिए था, भानु यहाँ आ नहीं सकता, तो ये केस तो शुरुआत में कैंसिल हो गया भाई। ये केस बनेगा। सोचो नॉर्मल वाला जो चार छोड़ के केस बन रहा था वो बन ही नहीं रहा है। अगर आप इसमें उलझ जाते तो उलझे रह जाते। तो समझना है कि कहाँ नहीं उलझना है, हमें हर पॉसिबिलिटी पे दिमाग चलना चाहिए। एक बार सुलझे हुए तरीके से पजल सीख लोगे तो स्पीड तो प्रैक्टिस के साथ बढ़ी जाएगी। यहाँ तक अपन लोग आ गए, ठीक है। देखो मेरा काम है समझाना, मैं धीरे धीरे समझाऊंगा। अगर मैं भागते हुए सॉल्व करके दिखा दूंगा तो आपके तो कोई फायदा नहीं होगा, वो तो आपको करना है एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो कोई ऐसी सोच ना रखे कि वो तो ऐसे ऐसे कर देते, तो वो, वो तो आपको करते हुए दिखते हैं दूसरे लोग, खुद कर पाते हो उनको देख के, यहाँ आप खुद कर पाओगे आराम से अगर सुलझे हुए तरीके से सीखोगे तो। आगे आ जाते हैं, देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ठीक है। अभी देखो वेकेंट फ्लोर, अब इसके लिए तो अपने को लिखना पड़ेगा ना, क्योंकि अभी अपने पास में वेकेंट फ्लोर का पता ही नहीं है। वेकेंट फ्लोर और भानु के बीच में एक फ्लोर होगा, ठीक है। तो यहाँ कहीं बीच में वेकेंट फ्लोर होगा कहीं पे, और उनके और भानु के बीच में एक फ्लोर का गैप होगा, ऊपर नीचे भी हो सकता है, ठीक है। चलो भाई अभी तक कुछ पता नहीं है। The number of person living between Shivam and the one who likes American Eagle is same as the number of person living between Shivam and the one who likes Nike. यहां भी पर्सन बोल रहा है, फ्लोर नहीं बोल रहा है, ध्यान रखना। तो किस किस के बीच के पर्सन कौन कौन है? Living between Shivam and American Eagle, Shivam और अमेरिकन ईगल के बीच में जितने लोग रहेंगे उतने ही लोग शिवम और नाइकी वाले के बीच में रहेंगे, ठीक है। और ये है यहां पर पर्सन, तो डिनोट कर देना है अपने को पर्सन के रूप में। अब मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि जब भी आप लोग ऐसे लिखते थे नॉर्मल क्वेश्चन में तो अपन ये सोच लेते कि अमेरिकन ईगल और नाइक के मिड में शिवम आएगा, यहाँ जरूरी नहीं है मिड में भी आ जाए, और पर्सन हो तो फ्लोर तो ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, बीच में अगर वेकेंट फ्लोर कहीं घुस गया तो। तो एक बार इसको यहाँ पर पर्सन के रूप में इंडिकेट कर लेते हैं, तो क्योंकि अभी अपने पास कुछ है ही नहीं। There are five floor between the one who likes Hugo Boss and Pooja. Pooja and Hugo Boss जो ब्रांड है, एच बी मॉल देते हैं इसको शॉर्टकट में, इसके बीच में पांच फ्लोर का गैप है, तो कर दो भाई एक दो तीन चार पाँच, तो जो एच बी है वो यहाँ आ जाएगा, एच बी पूजा के बीच में एक दो तीन चार पाँच फ्लोर का गैप हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं।
Shivam doesn't live on the floor above Shivani's floor. बोल रहा है कि शिवम शिवानी के फ्लोर के ऊपर नहीं रहेगा, तो शिवम शिवानी के फ्लोर के नीचे रहेगा कहीं ना कहीं पे। लिख देते हैं उस साइड में, और क्या है। शिवम और शिवानी अलग अलग नाम है भाई, ध्यान रखना, कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। ये जानबूझ के ऐसे नाम यूज में लेते हैं, बस एम और आई का ही फर्क है, ज्यादा कुछ फर्क है नहीं। Ankita neither likes American Eagle nor like Nike. जो अंकिता है ना तो अमेरिकन ईगल लाइक करेगी और ना ही नाइकी लाइक करेगी। इनके बारे में कुछ और भी अपने को पता है क्या? नहीं पता अभी तो इनके बारे में, ठीक है। एक चीज देखना, आस्था और एलवी के बीच में चार लोग हैं, तो चार पर्सन हैं, तो अभी अभी वेकेंट फ्लोर का ही नहीं पता तो चार पर्सन का कैसे पता लगाएंगे, तो कोई बात नहीं, एक बार आगे बढ़ते हैं। There are more than three floor between the one who likes Hugo Boss and Bhanu. Hugo Boss और भानु के बीच में तीन से ज्यादा फ्लोर का गैप है, ठीक है। तीन से ज्यादा का मतलब चार हो सकता है, पांच हो सकता है, छह हो सकता है। तो चार से देखना स्टार्ट करते हैं, अपना माइंडसेट भी होना चाहिए। लास्ट क्लास में बताया था कि चार यहां पर बंदे हो सकते हैं, कम से कम पांच भी हो सकते हैं, छह भी हो सकते हैं। चार देखते हैं सबसे पहले, हुगो बॉस और भानु के बीच में मोर देन थ्री बोल रहा है, तो हुगो बॉस भानु ऊपर तो हो नहीं सकते, तो एक दो तीन चार फ्लोर बोला है ना, मोर देन थ्री फ्लोर, ठीक है, फ्लोर बोला है तो यहाँ पे पर्सन का कोई चक्कर नहीं है, तो मोर देन थ्री फ्लोर, एक दो तीन चार, ठीक है। एक सेकंड रुकना, ये पूजा जो नाम है ना वो इधर आएगा, ठीक है, ये गलती से उधर लिखा गया, पूजा नाम इधर आएगा, ठीक है। एक दो तीन चार फ्लोर छोड़ के यहां भानु आ सकता है। अब मुझे एक बात बताओ, हुगो बॉस और उसमें तीन से ज्यादा चार तो कम से कम है ही, तो चार छोड़ के यहां आ रहा है, पांच छोड़ देगा तो पूजा की जगह आएगा, नहीं आ पाएगा, फिर नीचे जाएगा चाहे छोड़ देगा, तो ज्यादा से ज्यादा चार ही छोड़ सकता है, यहीं आएगा। तो भानु भाई साहब यहाँ आएंगे, ठीक है जी। भानु और वेकेंट फ्लोर के बीच में, अब जैसे ही लिंक हो इंफॉर्मेशन करते चले जाओ, भानु और वेकेंट फ्लोर के बीच में एक फ्लोर का गैप है, और जो जो इंफॉर्मेशन काम में आ जाए ना उसको ऐसे काट भी सकते हो आप लोग, बड़ी पजल हो तो वहां पे। तो भानु और वेकेंट फ्लोर के बीच में एक फ्लोर का गैप है, ये तो काम बन गया अपना। एक छोड़ के ये वेकेंट फ्लोर हो जाएगा, तो क्रॉस मार दो या वीएसी लिख दो, एक ही बात है, ठीक है। चलो ये हो गया अपना काम यहाँ पर। अब देखो आस्था और एलवी के बीच में चार लोग रहते हैं, तो देखो आस्था के लिए तीन चार जगह बची है, तो देख लेते हैं क्योंकि चार प्लेसिंग है यहाँ पर, कुछ बन सकता है, तो सोचते हैं दिमाग में। आस्था अगर यहाँ आ जाए, ठीक है, तो पर्सन का गैप है भाई, तो ये फ्लोर वेकेंट फ्लोर पर्सन में नहीं काउंट होगा, इसको काउंट नहीं करेंगे अपन, ठीक है। आस्था यहाँ आ जाएगी तो एक दो तीन चार छोड़ के यहाँ पर एलवी आ सकता है। आस्था अगर यहाँ आ जाएगी तो एक दो तीन चार छोड़ के, एक दो तीन चार छोड़ के कुछ नहीं हो सकता। आस्था यहाँ हो जाएगी तो एक दो तीन चार छोड़ के कुछ, ठीक है, आस्था यहाँ आ जाएगी तो एक दो तीन चार, वैकेंट क्लोन तो भी कुछ नहीं हो सकता। आस्था अगर यहाँ जाएगी तो एक दो तीन चार, यहाँ पहले से सीके बैठा हुआ है, कुछ नहीं हो सकता। आस्था अगर यहाँ जाएगी तो एक दो तीन चार, यहाँ पहले से सीके बैठा, कुछ भी नहीं हो सकता। आस्था के लिए सिर्फ एक ऐसी जगह है जहाँ आस्था आ सकती है, वो यहाँ पर। और यहाँ से चार परसेंट छोड़ दो, एक दो तीन चार, ठीक है, एक सेकंड, ये भी नहीं बैठेगा यहाँ तो, चार है ना, एक दो तीन चार, ठीक है, एक सेकंड रुकना, तो यहाँ पर नहीं आ पाएगा। आस्था फिर यहाँ आ सकती है, ठीक है, मतलब आस्था और लेविस की जगह यही थी, ठीक है ना, वो ब्रांड के लिए आ जाएगी। अब एक दो तीन चार छोड़ दिया, और यहाँ पर ये जो एलवी ब्रांड है, इसकी फुल फॉर्म होगी, कोई लिखी हुई होगी, वो यहाँ आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ब्रांड नहीं आ सकता था क्योंकि ब्रांड तो पहले से था, तो उल्टा कर दिया अपन ने, आस्था को यहाँ ले गए, एलवी को यहाँ लिख लिया, तो ये इन्फॉर्मेशन भी अपनी काम में आ गई। चलते हैं आगे। Aastha neither likes Calvin Klein and Hugo Boss, तो आस्था को तो पहले बिठा दिया, हुगो बॉस, और यहाँ पर वैसे भी आस्था नहीं आ सकती थी, ठीक है, तो ये वैसे भी भरे हुए हैं पहले से, तो इस लास्ट लाइन का अपने लिए कोई मतलब नहीं है। अब आ जाते हैं जो बची हुई इंफॉर्मेशन है ना, उसको देखो ध्यान से। बची हुई इंफॉर्मेशन में एक तो एक शिवानी के जस्ट नीचे एलएसी वाला ब्रांड आएगा। अब देखो शिवानी के जस्ट नीचे एलएसी वाला ब्रांड कहाँ कहाँ आ सकता है, शिवानी ओड पे ही आएगी, तो क्या शिवानी यहाँ आ सकती है? नहीं, शिवानी यहाँ आ जाएगी तो एलएसी ब्रांड यहाँ आ जाएगा, ठीक है। और कोई जगह बताओ, बताओ भाई शिवानी के लिए, तीन एक कोई भरा हुआ है सब, यही पांच नंबर ही खाली है शिवानी के लिए, और कोई खाली ही नहीं है, तो शिवानी मैडम यहाँ आ जाएंगे, शिवानी के नीचे ये वाला ब्रांड आ जाएगा, ठीक है, ओड नंबर पे भी आ गई। और शिवानी को नाइकी पसंद नहीं है तो यहाँ नाइकी नहीं आएगा, एक इंफॉर्मेशन लिख देता हूँ मैं, ये सारी की सारी बात खत्म हो गई। शिवानी के नीचे शिवम आएगा, ये और दिया हुआ है, ठीक है, तो शिवानी के नीचे शिवम आएगा, तो ये देख लेंगे अभी अपन बाद में, ठीक है। अब यहाँ और आ जाते हैं, बोला गया है, ठीक है। अब ब्रांड की ब्रांड और देख लेते हैं कि यहाँ भी नाइकी नहीं आएगा, देखो यहाँ भी नाइकी नहीं आएगा, ठीक है, नाइकी यहाँ भी नहीं आएगा, और शिवानी को भी नाइकी पसंद नहीं है। एक मिनट रुकना, नाइकी गलत जगह लिख दिया, ये यहाँ लिखना था शिवानी के सामने। नाइकी यहाँ भी नहीं आएगा, यहाँ भी नहीं आएगा, तो नाइकी के लिए जगह ही एक बचती है, कौन सी? ये वाली। तो पूजा को नाइक ब्रांड पसंद होगा, ठीक है। अब आपका अमेरिकन ईगल ब्रांड बचा, तो वो यहाँ नहीं आएगा तो यहाँ आ जाएगा, ठीक है। एक ब्रांड और बचा है जिसका नाम क्या है भाई देख लेते हैं, हुगो बॉस, लेकोस्टे हो गया, केल्विन क्लेन, लुइस वोल्टन हो गया, गुची, नाइकी, होलिस्टर। होलिस्टर शायद नहीं आया अभी तक, तो यहाँ पर लिख देते हैं होलिस्टर, बचा हुआ ब्रांड ही आएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर एक दो तीन नाम बचे, ठीक है। अब देखो आप बताओ, नाइकी और अमेरिकन ईगल के बीच में शिवम आएगा कहीं पे, और इन दोनों के बीच में पर्सन्स भी सेम होंगे, ठीक है। तो अमेरिकन ईगल और शिवम के बीच में और नाइकी और अमेरिकन ईगल के बीच में सेम पर्सन होंगे, ठीक है। ये रहा अमेरिकन ईगल और ये रहा नाइकी, ठीक है, बीच में वैकेंट फ्लोर है। तो नाइकी से एक छोड़ दूं तो यहाँ आ जाएगा, और अमेरिकन ईगल से एक पर्सन छोड़ना है, वैकेंट फ्लोर नहीं छोड़ना है तो यहाँ आएगा। तो शिवम की जगह यहीं आएगी और शिवानी से नीचे आएगी, तो शिवम की जगह यहाँ आएगी। भाई शिवानी से नीचे शिवम या तो यहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है। यहाँ हो जाएगा तो ये वाली कंडीशन फॉलो नहीं होगी, यहाँ हो जाएगा तो हो जाएगी। अब आप देखो शिवम और नाइकी के बीच में पर्सन एक है यहाँ पर, अमेरिकन ईगल और शिवानी के बीच, शिवम शिवानी नहीं शिवम के बीच में भी एक ही पर्सन है, ये वैकेंट है। तो पर्सन में फर्क, फ्लोर दो है लेकिन पर्सन एक ही है, तो यहाँ वैकेंट फ्लोर का फर्क पड़ रहा है पूरा कॉन्सेप्ट का। तो ये भी यहाँ पर अपन क्या कर देते हैं, काट देते हैं, सारी इंफॉर्मेशन अपनी हो गई यहाँ पर, ठीक है। अब क्या बच गया भाई, दो पर्सन बच गए यहाँ पर, ठीक है। तो भाई दो पर्सन कैसे कैसे बचे भाई, ये क्या बोल रहा है, there are more than three floor, Bhanu, Aastha, neither likes, Calvin Klein, Hugo Boss. अब ये देखो दो लोगों की जगह बचते ही बच गई यहाँ पर, ठीक है। तो दो लोगों की जगह कौन कौन से नाम बच गए भाई देख लो, शिवानी आ गया, आस्था आ गया, वेकेंट फ्लोर आ गया, भानु आ गया, सारा सिस्टम सेट हो गया। इसमें दो लोग बच गए, नाम देख लेते हैं दो लोगों के किस किस के बच गए। भाव्या और प्रिया बच गए भाई, ठीक है। तो भाव्या और प्रिया की जो पोजीशन है ना वो क्लियर नहीं है भाई। तो भाव्या और प्रिया में से कोई भी यहाँ आ सकता है, भाव्या और प्रिया में से कोई भी यहाँ आ सकता है, इनकी पोजीशंस क्लियर नहीं है। ऐसे भी होता है क्वेश्चन में, कंफ्यूज नहीं होना है देख के ये सब। अब आप जब क्वेश्चन देखोगे तो इसमें भाव्या और प्रिया का देखो कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर होगा। जैसे ये रहा, Who among the following lives on the floor number four, चार नंबर फ्लोर पे कौन कौन रह सकता है? तो आप देखो चार नंबर फ्लोर पे भाव्या और प्रिया में से कोई भी रह सकता है, तो क्वेश्चन में ऑप्शन भी वैसे ही मिलेंगे। ए ऑप्शन दे दिया, भाव्या, बी दे दिया, प्रिया, फिर बोला आइदर ए और बी, यानी ऑप्शन ए या बी, इन दोनों में से एक, तो आइदर और दे देता है फिर। अब देखो ये क्वेश्चन तो आपको खुद से करने मैंने क्वेश्चन बना दिया, थोड़ा समय मुझे समझाने में लगा, लेकिन उम्मीद है एकदम सुलझे हुए तरीके से समझा होगा, अप्रोच समझोगी कि ऐसे क्वेश्चन को हैंडल करते हैं।
ठीक है, हर तरीके की सोच लगाई, यहाँ भी अपन केस उल्टा सीधा बना के नहीं फंसे, हर चीज बारीक बारीक मैंने बताने की कोशिश की। क्या होता है कि कई बार लगता है हमें मैं पजल बनाता हूँ बनती नहीं, हम क्या करते हैं पजल की कुछ कंडीशन भूल जाते हैं, हम वो लैंग्वेज सही अप्लाई नहीं करते, प्रॉब्लम वहाँ ज़्यादा होती है। स्पीड स्पीड अपने आप बन जाती है अगर लैंग्वेज सही से समझ ली, जल्दी पढ़ना सीख लिया, हाथ चलाना सीख लिया। तो हमारे साथ दिक्कत है कि पजल समझ में ही नहीं आता, पढ़ा हुआ बोल क्या रहा है, फिर करना क्या है, वही नहीं सीखते। हम लोग देख लेते हैं इसने दो मिनट में से सोल्व कर दिया, नहीं, पहले ठहराव से सीखो चीज़ों को, उसके बाद में स्पीड अपने आप बनेगी। ठीक है, गाड़ी चलाना सीखते हो, ठीक है, तो ऐसे थोड़ी पहले दिन एक सौ तीस, चालीस, पचास, डेढ़ सौ, दो सौ, सौ की स्पीड से भगा दोगे आप लोग। ऐसे नहीं पहले दिन ड्राइविंग स्कूल में कहीं जाओगे, किसी से सीखोगे, धीरे धीरे डरते डरते चलाओगे नहीं चलाओगे, फिर जब धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता आपको सारी चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी कि ये क्या होता है, गियर क्या होता है, क्लच, तो आपको सब कुछ समझ में आने लग जाएगा, तो स्पीड अपने आप बन जाएगी। वही चीज़ यहाँ पर भी अप्लाई होती है, तो उसी तरीके से आपको चीज़ों को देखना है। अब अपन चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ये सब क्वेश्चन जो हैं आपको नोट्स में टेलीग्राम में मिल जाएंगे, तो वहाँ पे सॉल्व कर लीजिएगा आप लोग। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न पे आ जाते हैं। ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, एक बार मैं साइड में हो जाता हूँ, ठीक है, जिसको देखना है स्क्रीनशॉट लेना है एक बार ले लो, बाकी नोट्स में तो टेलीग्राम पे मिल ही जाएगा। ठीक है भाई, चलो देखते हैं भाई क्वेश्चन क्या बोल रहा है अपने को। क्वेश्चन बोल रहा है eight people A B C D E F G and H live in ten different floors of a building. आठ लोग हैं, टेन फ्लोर है, समझ के मतलब दो फ्लोर खाली है। वही थोड़ा बड़ा दिख जाएगा अगली स्क्रीन पर, टेंशन मत लो, ठीक है, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन पढ़ के बता देता हूँ, but not necessary in the same order. Two of the floor in the building is vacant, दो फ्लोर बिल्डिंग में क्या है, वैकेंट है। The lower most floor of the building is numbered one, सबसे नीचे वाले को एक लिखेंगे, फिर ऊपर दो लिखते हुए टॉप मोस्ट तक अपन क्या लिख देंगे, टेन लिख देंगे। Each one of them also like different mobile, namely Lenovo, Apple, OnePlus, H T C, Samsung, Oppo, Asus and Sony. अलग अलग मोबाइल पसंद करते हैं, ठीक है। Each one of them also participate in different number of events starting from one to ten. यानी कि ये जो आठ लोग हैं ना, ये अलग अलग इवेंट में जाते हैं, डिफरेंट नंबर होगा सबका, लेकिन एक से दस के बीच में होगा, कोई भी दो नंबर हो सकता है, स्किप हो जाए, जैसे किसी का चार आएगा, किसी का पाँच आएगा, किसी का छः आएगा, किसी का सात आएगा, आठ आएगा, ऐसे एक से लेकर दस तक की नंबरिंग में आएगा और कोई दो नंबर मिसिंग होंगे, ठीक है। डिफरेंट नंबर ऑफ इवेंट्स के अंदर ये पार्टिसिपेट करते हैं। तो तीन वेरिएबल हो गए, नाम हो गया, मोबाइल हो गया और ये इवेंट की संख्या हो गई, ठीक है। इतना हो गया क्लियर। दस फ्लोर है अपने पास में, दो फ्लोर वैकेंट है, ठीक है। तो छोटा सा ये दिख नहीं रहा है, उम्मीद है अब दिख रहा होगा, ठीक है। ये अपन इसको लास्ट लाइन जब पढ़ेंगे तो हटा के देख लेंगे, ठीक है, ज़्यादा छोटा नहीं करेंगे वरना और भी छोटा हो जाएगा ये, ठीक है। पहले दस फ्लोर बना लेते हैं अपन, ठीक है, लेकिन सबसे पहले इधर ये लिख देता हूँ मैं, इंडिकेट कर देता हूँ कि दो फ्लोर वेकेंट है भाई यहाँ पर। कितने फ्लोर वेकेंट है? दो। तो ध्यान रखना है हमेशा दिमाग में क्वेश्चन करते टाइम कि दो फ्लोर वेकेंट भी हो सकते हैं, तो वेकेंट वाला पूरा कॉन्सेप्ट लगा के ही चलना है अपने को। आ जाओ भाई, दस फ्लोर बनाने हैं अपने को। देखो इस क्वेश्चन में अगर ज़्यादा केस बनेंगे तो अगले पेज के ऊपर बनाएंगे फिर अपन। फिलहाल अगर एक केस बनेगा तो यहीं पे एक या दो केस तक रहेगा तो इसी पर काम चला लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस फ्लोर हो जाएंगे, क्योंकि दो वेरिएबल है ना इसमें, तो दो केस बनाना ही बड़े मुश्किल है। तो एक बार एक केस की जगह रखते हैं, नाम आएगा, ठीक है। सबसे पहले थोड़ा पतला बनाना पड़ेगा यार, पहले तो नाम आएगा A B C D E F G H O, फिर मोबाइल नंबर आए, मोबाइल का नाम आएगा, थोड़ा सा चौड़ा रख लेते हैं इसको, फिर इवेंट की संख्या आएगी, ठीक है। ज़रूरत पड़ेगी तो आगे देखेंगे, बनाएंगे, अभी तो छोड़ देते हैं, ठीक है जी। टेबल बना लिया अपन ने शांति से, आपको ऐसे नहीं बनानी है, आराम आराम से ऐसे डिजाइन बना के एग्जाम में जल्दी जल्दी बनानी है, ये तो बस आपको अच्छे से दिख जाए उसके लिए बनाई गई है। दो वैकेंट फ्लोर है, दिमाग में रखना है। अब आ जाओ जानकारी क्या बोल रहा है। अब देखो मैंने इस क्वेश्चन को यहीं से इतना ही लिया है आगे का, फिर भी देख लो सोल्व करने के लिए जगह नहीं बच रही है, पूरा काट दिया ऊपर से आधा क्वेश्चन जो नॉर्मल बेसिक जानकारी थी वो, ठीक है, क्योंकि अब थोड़े बड़े होते ही हैं ये क्वेश्चन, क्या किया जाए, ये टॉपिक ही ऐसा है, ठीक है। इसमें सही तरीका तो ये होता है कि आपको प्रिंटेड सीट दी जाए, मैं भी एक प्रिंटेड सीट रखूँ, आप भी पढ़ो साथ साथ मैं भी पढ़ूँ, तब जाके कुछ काम बने, ठीक है। लेकिन कोई बात नहीं, करते हैं अब जैसे भी है। The one who likes Sony and Apple is not live on the floor numbered eight and seven respectively. Respectively जहाँ आ जाए मतलब सीक्वेंस से बोल रहा है कि सोनी वाला आठ नंबर पे नहीं रहेगा, एप्पल वाला सात नंबर पे नहीं रहेगा, ठीक है। तो आपका सोनी वाला आठ नंबर पे नहीं रहेगा मोबाइल, ठीक है, सोनी एंड एप्पल रेस्पेक्टिवली, और आठ नंबर पे सोनी और सात नंबर पे एप्पल नहीं रहेगा आपका। ये क्वेश्चन ने बोल दिया है, तो जैसे ही जानकारी सीधा रख सकते हो, यहाँ पे लिख दी मैंने डायग्राम में। The one who likes H T C lives immediately below the floor on which C lives. जो एच टी सी वाला है ना वो सी के इमीडिएट नीचे रहेगा, तो यहाँ पर लिख दिया साइड में, ठीक है। The one who likes HTC lives immediately below the floor on which Shiv lives. The number of people living below F is same as the number of people living between F and H. People बोल रहा है, यानी पर्सन बोल रहा है, फ्लोर नहीं बोल रहा है। दो फ्लोर वैकेंट है यहाँ पर, तो ध्यान रखना इस चीज को। बोल क्या रहा है, एफ से नीचे जितने लोग रहते हैं, यहाँ लिख देता हूँ, एफ से नीचे जितने लोग रहते हैं उतने ही लोग एफ और एच के बीच में रहते हैं। ब्रैकेट में लिख देना पर्सन की बात कर रहा है, फ्लोर नहीं बोल रहा है कि जितने नीचे फ्लोर है उतने बीच में फ्लोर होंगे, नहीं, इनके इसके नीचे जितने पर्सन होंगे उतने इन दोनों के बीच में पर्सन होंगे, ठीक है। आ जाओ, ये बड़ा ही ध्यान से देखना है, वैकेंट का चक्कर जहां आता है वहां पे। मेंस में अगर फ्लोर एंड फ्लैट नहीं पूछा या पूछेगा तो वैकेंट जरूर पूछेगा, ठीक है। अभी तो इसमें क्या करोगे, अभी कुछ कर ही नहीं सकते, अभी कुछ ही नहीं रख सकते इसमें, कहाँ रखोगे, कोई केस नहीं है। अभी आगे बढ़ते जाओ। Only three floor are there between D and the one who like Samsung. Floor बोला है यहाँ पर, तब कोई दिक्कत नहीं है। बोला डी और सैमसंग के बीच में तीन फ्लोर है, तो पर्सन वर्सन कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। डी तीन लिखा, सैमसंग लिखा, ठीक है, इनके बीच में तीन फ्लोर हो सकते हैं, ऊपर नीचे भी हो सकता है। इसमें पर्सन लिखने की जरूरत नहीं है, ये पर्सन नहीं लिखा है तो नॉर्मल है कि फ्लोर होंगे बीच में, बस खत्म, ठीक है। तो डी और सैमसंग के बीच में तीन फ्लोर होंगे। The number of floor between the one who likes Asus and the one who likes HTC are two. HTC और आसूस के बीच में दो फ्लोर होंगे, तो ये लिख देते एचटीसी और आसूस के बीच में दो फ्लोर होंगे, तो इसी में इंफॉर्मेशन लिख दिया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सी और एचटीसी अलग हो जाएंगे, जहां तीर होता है वहीं ऊपर नीचे हो सकते हैं, ये दोनों तो स्टक है एक दूसरे के साथ में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। The one who likes Oppo lives immediately above G. अभी तक कोई हिंट ही नहीं मिल रहा, ओप्पो वाला जी के बिल्कुल ऊपर रहेगा, तो बस सुलझे हुए तरीके से जाओगे तो पक्का सुलझ जाएगा, नहीं तो उलझ के रह जाएंगे ऐसे क्वेश्चन, देखते ही पजल हो जाओगे। वो नहीं करना है हमें, नहीं अब नहीं लिख पा रहे तो क्या करें, साइड में लिखे और क्या है, कोड भाषा में लिखे, सिंबॉलिक फॉर्म में लिखे। F lives on odd numbered floor above the floor number four. बोल रहा है कि एफ जो है ना चार नंबर के ऊपर ओड नंबर फ्लोर पे रहेगा, ठीक है। तो चार नंबर के ऊपर ओड नंबर फ्लोर, भाई साहब ये पांच नंबर हो सकता है, सात नंबर हो सकता है और नौ नंबर हो सकता है। तो इन तीनों डॉट वाली जगह पे एफ आ सकता है, तो यहाँ डॉट इंडिकेट कर दिया मैंने। अभी नहीं पता मुझे, इस इंफॉर्मेशन से भी कुछ लिंक नहीं कर पाऊंगा, तीन केस थोड़ी बनाऊंगा, ये तो पूरा पांच पेज का प्रोजेक्ट हो जाएगा, तीन केस तीन वेरिएबल वाले बनाऊंगा। तो एक बार ठहर जाता हूँ, मजबूरी पड़ेगी तो देखेंगे, बनाएंगे फिर, और क्या है, ठीक है। लेकिन एक बार ठहर जाते आगे बढ़ते हैं। The top most floor is vacant. लो जी, बोल दिया कि टॉप फ्लोर वैकेंट है भाई, ये वैकेंट कर दिया अपन ने टॉप फ्लोर। आगे बढ़ जाते हैं, अभी इससे भी कुछ नहीं बनना। Only one floor between B and the one who likes H T C. H T C और बी के बीच में एक ही फ्लोर गैप होगा, तो अब यहाँ पे लिख दिया है तो इसमें तो नहीं घुसाएंगे। एच टी सी और बी के बीच में एक फ्लोर का गैप होगा, लेकिन पास पास में लिख देंगे ताकि लिंक करने में दिक्कत ना आए। एक ही एलिमेंट की इंफॉर्मेशन एक दूसरे के बगल में लिखेंगे तो दिख जाएंगे एक साथ, तो आपस में लिंक करने में दिक्कत नहीं आती। अगर कंबाइंड करके कुछ निकालना होता है तो निकल जाता है फिर। तो इसे यहीं पे लिख दिया, इससे भी कुछ नहीं बन रहा अभी तक। Only three floor are there between G and A. G और ए के बीच में तीन फ्लोर है। फ्लोर बोला है तो कोई दिक्कत नहीं है, पर्सन नहीं बोला है, फ्लोर बोला है, तो सीधा सीधा नॉर्मल इंफॉर्मेशन लिख देंगे। जी और ए के बीच में तीन फ्लोर है। आगे बढ़ो। The one who likes Sony lives immediately above the one who likes Lenovo. देखो मैं इस वाली इंफॉर्मेशन से केस बना के देख सकता हूं, लेकिन अभी मेरे को पर्सन बोला है ना, तो अगर वैकेंट फ्लोर एक तो आ गया, एक और नहीं आएगा तब तक मैं इसके बारे में नहीं सोच सकता, नहीं तो क्या पता सोच लेता मैं। ठीक है, इस यहाँ यहाँ पे क्योंकि अब पर्सन तो तब पता लगेगा ना, वैकेंट फ्लोर का पता लगेगा कहाँ क्या है। ठीक है, तो अभी कुछ इसके बारे में भी नहीं कर सकते। देखा क्या, the one who likes Sony lives immediately above the one who likes Lenovo. Lenovo को जस्ट ऊपर सोनी रहेगा। आगे बढ़ते हैं। C lives one of the odd numbered floor above the one who likes Samsung. Samsung के ऊपर सी रहेगा, तो मैं यहीं पे साइड में लिख देता हूं। ठीक है, सैमसंग के ऊपर रहेगा, कितना ऊपर रहेगा ये नहीं पता, इमीडिएट ऊपर नहीं बोला उसने। C lives one of the odd number floor above the one above the who like Samsung, यानी सैमसंग वाले के ऊपर रहेगा। जैसे सैमसंग यहाँ है तो सी यहाँ यहाँ कहीं भी रह सकता है, और ओड नंबर वाले फ्लोर पे रहेगा, तो ये भी लिख दिया। अभी इसका भी कुछ नहीं कर सकते, किसी को कुछ नहीं कर सकते, बहुत केस बने अगर करेंगे तो। आगे बढ़े। The number of floor between F and the one who likes Apple is only one. अब एफ के बारे में एक इंफॉर्मेशन दी है कि एफ और एप्पल के बीच में एक फ्लोर होगा। ठीक है, तो यहाँ से सोच सकते हैं, लेकिन और देखते हैं अभी अगर वेकेंट फ्लोर क्लियर हो जाएगा तो वहां तक वेट करते हैं। Only one person lives between the one who likes Sony and vacant floor. अब कई बच्चे यहाँ क्या गलती कर देंगे, सर वेकेंट फ्लोर है, सोनी और वेकेंट फ्लोर के बीच में फ्लोर है, सोनी लिख देंगे, यही गलती। अरे दो वेकेंट फ्लोर है, दूसरे वेकेंट और सोनी के बीच में भी तो हो सकता है, तो ये गलती नहीं करनी है अपने को। ठीक है, तो वेकेंट फ्लोर और सोनी के बीच में एक फ्लोर का गैप है, लिख देना है साइड में भी, दूसरा वाला वेकेंट फ्लोर क्लियर नहीं हुआ है अभी तक। आगे बढ़ते हैं। Only two people live between C and vacant floor. Vacant floor के बारे में फिर से इंफॉर्मेशन बोला तो पास में लिखेंगे, सी और वेकेंट फ्लोर के बीच में दो का गैप होगा, लेकिन वेकेंट फ्लोर दो है अलग अलग, तो पता नहीं कौन से होंगे ये। अब कई बच्चे इसमें एक दो करके यहाँ सी लिख देंगे, वो भी गलत है, मतलब हो सकता है सही भी हो जाए, मुझे नहीं पता, लेकिन दूसरा फ्लोर आने से पहले कैसे लिख सकते हैं।
The number of floor between two vacant floor is five. ये आई काम की इंफॉर्मेशन कि दो वेकेंट फ्लोर के बीच में पांच का गैप है, एक दो तीन चार पांच। ये लो जी, ये वाला आ गया वेकेंट फ्लोर चार नंबर, तीन दो पांच फ्लोर का गैप हो गया दोनों वेकेंट में। अब सोचो इसके बारे में ये दोनों इंफॉर्मेशन मिला के सोच सकते हो। जैसे मान लो एफ यहां आ गया तो एफ के नीचे कितने लोग रहेंगे, एक दो तीन, लोग बोल रहा हूं मैं, पर्सन बोल रहा हूं, तीन पर्सन रहेंगे। तो और एफ और एच के बीच में कितने पर्सन होने चाहिए, अब तीन ही होने चाहिए। तो एक दो, एफ तो यहीं आएगा, ठीक है, एक दो तीन करके एच यहाँ आ सकता है, ये काम तो बन सकता है फिर भी, ठीक है, कि एफ यहाँ आ जाए। अगर एफ यहाँ आ गया सात नंबर पे, ठीक है, तो एफ के नीचे कितने लोग रहेंगे, एक दो तीन चार पाँच रहेंगे, ठीक है। तो एफ और एच के बीच में पांच लोग रह सकते हैं क्या, ऊपर तो रह नहीं सकते। नीचे आओ देखो, एक दो तीन चार पाँच, पाँच रह गए तो एच कहाँ जाएगा नीचे, नहीं रह सकते। सात नंबर पोजीशन कैंसिल, ऐसे ही नौ नंबर कैंसिल हो जाएगी। नौ नंबर एफ से नीचे कितने रह रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। क्या एफ और एच के बीच में सात लोग रहेंगे, सात करके आओगे तो यहाँ आ जाएगा, यहाँ तो वैसे मतलब सात करके, सात लोग छोड़ोगे तो यहाँ नीचे आएगा एक के, तो एफ और एच के बीच में सात लोग रह ही नहीं सकते, तो ये भी कैंसिल। तो एक ही पोजीशन बनती है जहाँ एफ आ सकता है, वो है ये। एफ के नीचे तीन लोग हैं तो ऊपर एक दो तीन, तीन छोड़ के यहाँ पर क्या आ सकता है, एच आ सकता है। तो एफ और एच के बीच में ऊपर भी तीन लोग, नीचे भी तीन लोग, एफ के नीचे भी तीन लोग और एफ और एच के बीच में भी तीन लोग। अब देखो एफ के नीचे फ्लोर चार है और एफ और एच के बीच में फ्लोर तीन ही है, लेकिन पर्सन का बोला है, यही फर्क है, वैकेंट में फ्लोर और पर्सन का फर्क हो जाता है यही। अगर कोई बंदा कोई नॉर्मल फ्लोर का डिफरेंस मान के करता तो कभी नहीं निकलता उसका क्वेश्चन, क्योंकि एफ के नीचे तो चार फ्लोर है, एफ और एच के बीच में फ्लोर तीन ही है, लेकिन पर्सन दोनों जगह तीन तीन बराबर हो गए, पर्सन ही तो बराबर करने थे। एफ और एप्पल के बीच में एक फ्लोर का गैप है, एक छोड़ के यहाँ एप्पल आएगा नहीं, मना कर दिया क्वेश्चन ने, तो ठीक है, फ्लोर का गैप है, अब ये पर्सन का नहीं है, ठीक है। तो एप्पल कहाँ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। ये मत सोचना कि भाई सर ये फ्लोर वैकेंट हो गया, इसने फ्लोर का गैप ही बोला है यहाँ पर, पर्सन नहीं बोला है, ठीक है। जैसे अपन देखते हैं, ये यहाँ पे दिया था ना, यहीं पे only one person lives between the one who like Sony and only two people live between C and, कहाँ था भाई ये एफ और एप्पल वाली इंफॉर्मेशन कोई थी क्या? The number of floor between F and the one who likes apple is only one. तो फ्लोर बोला है तो फ्लोर में एक इसको काउंट करेंगे अपन, ठीक है, समझ गए। चलो, तो अगर पर्सन बोलता तो यही ब्रैकेट में लिख देते अपन, तो वही चेत जाते अपन कि पर्सन है भाई। आ जाओ, टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स, अब इवेंट इवेंट की बात आ गई भाई आगे, ठीक है। एक बार इसको करके देखते हैं कि अब इवेंट की इंफॉर्मेशन है सारी की सारी आगे। तो एक बार बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है अपने पास में, ट्राई करते हैं। जैसे ये वाली इन्फॉर्मेशन आ गई काम में, ये वाली भी आ गई काम में, ठीक है। अब वेकेंट के बारे में ये है कि वेकेंट और सोनी के बीच में एक फ्लोर का गैप है, ठीक है। तो भाई साहब वेकेंट ये रहा, एक छोड़ के यहाँ सोनी आ जाए तो यहाँ तो सोनी आ नहीं सकता। अब देखो वेकेंट ये रहा, एक छोड़ के सोनी यहाँ भी आ सकता है, एक छोड़ के सोनी यहाँ भी आ सकता है, तो सोनी की दो आ जाती है डॉट वाली, ठीक है, अंदर जो आई है डॉट, तो सोनी की डॉट वाली जगह ये आ गई। वेकेंट और सी के बीच में दो फ्लोर का गैप होगा, ठीक है। और सी के बारे में एक इंफॉर्मेशन और थी भाई कि सी सैमसंग के ऊपर रहेगा और ओड नंबर की, तो दोनों को साथ में सोचना है, एक सोचोगे तो और केस बन जाएंगे। तो जब भी दो एलिमेंट की इंफॉर्मेशन होती है साथ में सोचना है मेंस के अंदर, ठीक है। तो वेकेंट और सी के बीच में दो फ्लोर का गैप है, जैसे मान लो ये वेकेंट है, नीचे का दो फ्लोर सोचा सी यहाँ जाएगा, सी यहाँ आ तो जाएगा ओड ही है, लेकिन सैमसंग के ऊपर आएगा तो सैमसंग कहाँ आएगा बेचारा फिर, तो ये वाला कैंसिल हो गया मामला। यहाँ देखो छोड़ के एक दो छोड़ के सी यहाँ आ सकता है आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। अब बोलोगे सर ऊपर वाले से, ऊपर वाले से भी दो छोड़ दो, ऊपर वाले से छोड़ो चाहे नीचे वाले से दो छोड़ो, सी यही आना है, दोनों वेकेंट फ्लोर से ही दो का गैप है। इससे नीचे दो का हो सकता था तो वो सैमसंग के कारण कैंसिल हो गया, क्योंकि सेम अगर यहाँ दो छोड़ के सी आ जाएगा तो फिर सैमसंग कहाँ आएगा, सैमसंग के ऊपर सी आएगा, सैमसंग एक से नीचे थोड़ी आएगा कोई। और यहाँ फिर इन दोनों का केस बनता तो इससे दो छोड़ दो चाहे इससे छोड़ दो, सी यही आना है, तो सी का काम हो गया और फ्लोर पे ही आ गया, ठीक है। तो वेकेंट और सी के बीच में दो फ्लोर का गैप था, यहां तक क्लियर हो गया भाई। अब ओप्पो के नीचे जी आएगा, ये भी अभी कुछ पता नहीं है। ये देखो सी के बारे में इंफॉर्मेशन, सी के जस्ट नीचे एचटीसी है, जैसे ही एचटीसी यहां आया तो अपना कंफर्म हो गया इस डॉट वाली जगह कौन आएगा, सोनी आ जाएगा। क्यों, इन दोनों में से एक जगह आ सकता था, ये भर गई तो बची यही, तो यहां सोनी क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया, तो ये भी इंफॉर्मेशन खत्म हो गई, ठीक है। एचटीसी आसूस के बीच में दो फ्लोर का गैप है, फ्लोर का है भाई, अगर पर्सन होता तो पहले देख लेते अपन, ठीक है। तो एचटीसी और आसूस के बीच में दो फ्लोर का गैप है, तो अगर मैं नीचे एक दो छोड़ूंगा तो यहाँ तो एप्पल बैठा हुआ है, तो एक दो छोड़ के यहाँ आ जाएगा आसूस, क्यों नीचे तो एप्पल बैठा हुआ है एक दो छोड़ के तो आ नहीं सकता। ये इंफॉर्मेशन भी काम में आ गई। एचटीसी और बी के बीच में एक फ्लोर का गैप है, तो नीचे की साइड एक फ्लोर जाऊंगा तो यहाँ तो वेकेंट बी बैठ ही नहीं सकता, तो एक फ्लोर छोड़ के बी यहीं आएगा, तो ये इंफॉर्मेशन भी काम में आ गई, सारा मामला खत्म हो गया अपना, ठीक है। अब आ जाते हैं कुछ और इंफॉर्मेशन में। सोनी के जस्ट नीचे लेनोवो आएगा, तो यहाँ लेनोवो आ गया, ये इंफॉर्मेशन भी काम, देखो लिखने का सलीके से ये फायदा होता है कि फटाफट देख लेते हैं फिर सारी चीजें, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन ने बोला सैमसंग के ऊपर सी आएगा, तो यहाँ देखते जाओ सैमसंग यहीं आ सकता है तभी ऊपर सी आएगा, और तो कोई नीचे जगह खाली नहीं है। ये आ गया भाई साहब सैमसंग, ये भी खत्म। सैमसंग और डी के बीच में तीन फ्लोर का गैप है, तो देखो ऊपर की साइड एक दो तीन छोड़ दूंगा तो यहाँ तो कहाँ डी बैठेगा, बैठ नहीं सकता, तो एक दो तीन छोड़ूंगा तो यहाँ डी आ जाएगा। तो सैमसंग और डी के बीच में तीन फ्लोर का गैप हो गया। बोला जी और ए के बीच में तीन फ्लोर का गैप होगा। अब देखो इतने लोगों की जगह बची है, जी और ए के बीच में तीन फ्लोर का गैप यही हो सकता है। जी और ए में से एक यहाँ आ जाएगा, एक यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अब देखो ये जी और ए के बारे में एक इंफॉर्मेशन और बची है, ये भी जी और ए के बारे में है, है कि नहीं? ये देखो गोला लगा रहा हूँ, दोनों को सोचोगे साथ में तो का नहीं तो सोचोगे सर जी और ए में से कौन यहाँ आएगा कौन यहाँ आएगा, क्लियर नहीं है ना। लेकिन देखो ओप्पो के जस्ट नीचे जी आएगा, जी यहाँ आएगा तो ओप्पो कहाँ आएगा, फिर आ ही नहीं सकता। इसका मतलब जी यहाँ आ जाएगा, ओप्पो यहाँ आ जाएगा, और फिर एक दो तीन छोड़ के आपका कौन आ जाएगा भाई साहब, ए आ जाएगा, तीन फ्लोर छोड़ के। ये भी इंफॉर्मेशन खत्म हो गई। एक बंदा बच गया, रे कौन बच गया, A B C D E बच गया शायद। ई है क्या इसमें, ई है, A B C D E बच गया, ठीक है। तो ई यहाँ आ जाएगा, ठीक है। ब्रांड भी बच गया भाई एक, कौन सा बच गया, वन प्लस बच गया, सीधा सामने ही दिख गया, तो वन प्लस ब्रांड बच गया भाई। अब आ जाते हैं ये वाला कॉलम और भरेगा, वो आगे से भरेगा, ठीक है। Total number of event participated by B is one less than that of total number of event participated by H, ठीक है। थोड़ी सी मुझे जगह चाहिए कि भाई यहाँ पे लिखूंगा मैं, ठीक है, सारी इंफॉर्मेशन इसके बारे में। बोल रहा है total number of event participated by B is one less than that of total number of event participated by H. B ने जितने इवेंट में लिया वो एच से एक कम है, तो लिख दिया मैंने। Total number of events participated by the person who lives on ground floor is square of the total number of event participated by B. तो ग्राउंड फ्लोर पे कौन रहता है, डी रह रहा है, एक नंबर को ग्राउंड फ्लोर बोलेंगे, तो उसमें जितने होगा वो बी का स्क्वायर होगा, लिख दिया बी का square. Participate by square of the total number of events participated by B. तो बी में जितने पार्टिसिपेशन होंगे डी उसका बी उसका डी उसका बी का स्क्वायर होगा। Total number of events participated by A is the difference of number of participated by D and H. A जो होगा वो डी और एच का डिफरेंस होगा। मैं जब भी ये ऐसे सीधी डंडियां लगाता हूँ ना, इसको मोड बोलते हैं। इसका मतलब डी माइनस एच भी हो सकता है, एच माइनस डी भी हो सकता है, प्लस माइनस का कोई खेल नहीं है, डिफरेंस होना चाहिए बस। अभी तो कुछ नहीं बोल सकते। Total number of events participated by C is one less than that of B.
सी का बी से एक कम होगा। भाई ये कितनी इंफॉर्मेशन लिखाएगा, ठीक है, यहाँ लिखेंगे अब जो भी बच गई इंफॉर्मेशन वो, ठीक है। Total number of events participated by F is one more than that of G. F का जो होगा ये अलग इंफॉर्मेशन है भाई, वो जी प्लस वन होगा, ठीक है। Total number of event participated by E is one more than that of F. सबका one more than one more than आ रहा है। Total number of events participated by E is one more than F. E का एफ से एक ज्यादा होगा। लिखते जाओ भाई, कुछ कर ही नहीं सकते। Total number of events participated by G is the multiple of number of events participated by B and C. तो जी का होगा बी गुणा सी, यही बोल रहा है, मल्टीपल होगा। एक चीज समझ रहे हो आप लोग, पेशेंस, मेंस पेशेंस का गेम है। पेशेंस से तरीके से सोल्व करोगे थोड़ा टाइम लगेगा, सोल्व हो जाएगा, ठीक है। और आरआरबी में इतनी तगड़ी उलझी हुई चीजें भी नहीं आती हैं, और थोड़ी सी ये इतना कम हो जाता है आरआरबी के अंदर, इतने में काम हो जाता है अपना, ठीक है। तो आरआरबी में तो उस पे भी अपन तो थोड़ा सा प्लस ही चल रहे हैं उससे। Total number of events participated by the one who likes, ये नीचे क्या, आसूस इज फोर। जो आसूस को लाइक करेगा उसका इवेंट क्या है, चार है। आसूस को कौन लाइक कर रहा है भाई, एच। तो एच का इवेंट क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। ये फिर छुपा दिया। एच की जो संख्या, अरे यार, एच की जो संख्या हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, चार हो जाएगी। तो यहाँ पे तो आ गया चार, ये चार इवेंट में पार्टिसिपेट करेगा, ठीक है। अब काटते जाना, देखो एच खत्म, बी का एच माइनस वन होगा, यानी कि एच माइनस वन यानी कि तीन होगा बी का। डी का बी स्क्वायर होगा यानी नौ होगा, डी का नौ होगा, ठीक है। ए का डी माइनस एच, डी और एच का डिफरेंस होगा, तो नौ और चार का डिफरेंस क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा। तो ए का क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा, ठीक है। सी का आपका बी माइनस वन हो जाएगा, यानी कि दो हो जाएगा, बी तीन है तो माइनस वन कर दिया। एफ आपका जी प्लस वन हो जाएगा, तो एफ आपका जी प्लस वन हो जाएगा, अभी नहीं पता एफ और जी। ई आपका एफ प्लस वन हो जाएगा, जी आपका बी गुणा सी होगा, तो बी गुणा सी यानी छः, तो जी का मतलब आ गया छः, तो जी आपका बी गुणा सी हो जाएगा। जी छः आ गया तो एफ कितना आएगा, जी प्लस वन सात आ जाएगा, एफ क्या आ जाएगा, सात आ जाएगा। ई क्या आएगा, एफ प्लस वन यानी सात प्लस एक आठ आएगा। ये लो जी, ये पार्टिसिपेशन आ गए। अब इनके ऊपर ही क्वेश्चन पूछेगा आप लोगों को। अब देखो पूरा पेशेंस का गेम है ये, मैं तो बड़ा आराम से लेके समझा दिया कि कैसे एकदम सुलझे हुए तरीके से करते हैं। कोई भी टीचर आ जाए वो ऐसे ही करेगा, बस वो ऐसे आपको जल्दी जल्दी ऐसे ऐसे लिख के दिखा देगा, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। उससे आपके दिमाग में चमत्कार नहीं होगा कुछ भी, आपके मन में कोई चमत्कार नहीं होगा कि आप तेज करने लग जाओगे। इस प्रोसेस को सीखना समझना, इतना धैर्य रखना और इस प्रोसेस को तेजी से लिखने में पारंगत होना, तेजी से पढ़ना, तेजी से लिखना, इन दो चीजों में पारंगत होने में जल्दी होगा ये, टाइम तब बचेगा इसमें। पहले तो इसको सीखना पड़ेगा आराम आराम से करके, फिर जल्दी हाथ चलाना सीखो, सुलझे हुए तरीके से जल्दी इंफॉर्मेशन को समझना सीखो, इंफॉर्मेशन को लिंक करना सीखो, तब जाके स्पीड बढ़ जाएगी अपने आप प्रैक्टिस के साथ में। पर एक बार दिमाग में क्लियरिटी अगर इतनी आ गई ना शार्पनेस के साथ में जितनी मैं समझा रहा हूँ, फिर अपने आप स्पीड बढ़ेगी, कोई नहीं रोक सकता आपकी स्पीड बढ़ाने से। यहाँ पे बोर्ड पे ऐसे तेजी से ऐसे भाग भाग के करके दिखाने से कभी स्पीड नहीं बनेगी, ठीक है। और मेंस में समय होता है और क्वेश्चन भी बड़े शानदार शानदार लेके आया हूँ मैं। इसके बाद में देखो नॉर्मल से क्वेश्चन, नहीं जैसे कौन पांच कार्यक्रमों में भाग लेता है, यानी पांच इवेंट में कौन भाग लेता है, ए लेता है, पांच इवेंट में ए भाग लेता है, तो ये लो डी क्लिक। ऐसे ही बाकी पांच क्वेश्चन भी हैं इसके अंदर, ठीक है। तो ये आप लोग कर लेंगे ये क्वेश्चन जो भी हैं, ठीक है। जी को वन प्लस सी ये कॉम्बिनेशन ये पूछता है, ठीक है। तो ये कराने की जरूरत नहीं है, नोट्स में आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम पे, ठीक है। आ जाते हैं नेक्स्ट, एक एज का क्वेश्चन और करते हैं, ठीक है। ये रहा एक एज का क्वेश्चन और आपके सामने। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, eight persons M N O P Q R S T. देखो एक चीज मैं इस लेक्चर में पूरे में बोलनी भूल गया, आप लोगों को पोज कर करके प्रैक्टिस करनी है। साथ में मैंने एक क्लास में बोल दिया था, अब आपके कॉमन सेंस की बात है, पोज करके प्रैक्टिस करोगे ना तो उससे फायदा ही इस चीज़ का होगा कि आप लोग खुद करके फिर मेरा सोल्यूशन देखोगे तो कुछ उसमें सेंस लगेगा, नहीं तो फिर कोई मज़े वाली बात नहीं है उसमें, ठीक है। क्योंकि आप मेरा देखते देखते चलिए, आपको पता ही नहीं कि आपसे कहाँ मिस्टेक होगी, कहाँ गलती होगी, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट बेस्ड तो है नहीं, या तो प्रैक्टिस बेस्ड टॉपिक है, ठीक है। तो खुद जरूर प्रैक्टिस करनी है, पहले सोल्व करना चाहे हो चाहे मत हो, माथा फोड़ी जरूर करनी है क्वेश्चन के साथ में। उसके बाद अगर आप समझोगे ना तो थोड़ा अच्छे समझ में आएगा आप लोगों को। आ जाओ अब देखो, eight persons M N O P Q R S T are staying on eight storey building, lower most floor is numbered one and top floor is number eight, ठीक है। अब क्वेश्चन में एक नोट दिया गया है, बड़ा इंपॉर्टेंट नोट क्या है, Their ages are in increasing order from bottom to top floor. The one who lives on even numbered floor, his her age is an even number, and the one who lives on odd numbered floor, his her age is an odd number. ये बोल रहा है their age are in increasing order from bottom to top, यानी कि फर्स्ट फ्लोर पे सबसे छोटा, ऊपर ऊपर ऐसे एज बढ़ती चली जाएगी फ्लोर के हिसाब से, और ओड नंबर वाले पे ओड एज वाला बैठेगा, इवन नंबर वाले पे इवन एज वाला बैठेगा, ठीक है। तो ये यहां पर फंडा रहेगा। क्या बोल रहा है क्वेश्चन, आगे जो जानकारी है वो आगे चल के पढ़ते हैं, हिंदी वाले यहां से पढ़ लीजिएगा भाई।
किसी भी दो व्यक्तियों की आयु समान नहीं है, बस एक दो लेटर लिखे हुए हैं तो यहाँ से मैं इसको छोटा नहीं करूंगा, नहीं तो बहुत छोटा हो जाएगा। सबसे पहले तो अपन आठ फ्लोर बना लेते हैं अपने, ठीक है। केसेस वेसेस बनेंगे तो भी उसके लिए भी जगह है अपने पास में, नाम, एज और फ्लोर, ठीक है जी। आठ फ्लोर बना दिए यहाँ पर अपन ने। जानकारी अपने को क्या दी गई थी, सिंपल लिख दूंगा मैं, याद रहे कि एज ऐसे बढ़ती जाएगी, ओड फ्लोर तो ओड एज, ठीक है, इवन फ्लोर तो इवन एज। इंडिकेशन में लिख देना ताकि याद रहे, नोट नहीं भूलना है, नोट भूल गए वहीं गड़बड़े मामला, ठीक है, नोट बिल्कुल भी नहीं भूलना है। देखो आपको ऐसे इधर उधर मैं ध्यान करता हूँ ना कि तो आप लोग मतलब ऐसे मत चौंक जाना कि सर इधर उधर क्या देख रहे। रात के बारह बजे के चौवालीस मिनट पे मैं ये लेक्चर आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। गांव है ये और हमारे घर के बाहर का रूम है, ठीक है। तो थोड़ा सा रात को थोड़ी सी भी कुछ आवाज़ आती है तो उधर ध्यान जाता है कि क्या ही हो गया है ना, क्योंकि इतना लेट हो रखा है और बाहर का रूम है, सब लोग अंदर है, मतलब ये बिल्कुल अलग है, पूरी बिल्डिंग से रूम अलग है जहाँ पे मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ, क्योंकि रिकॉर्डिंग का काम मैं गाँव से भी कर लेता हूँ, कभी कभी क्लास भी ले लेता हूँ, ठीक है। तो एक बड़ी ही अंधेरी रात में रिकॉर्ड कर रहे हैं ये लेक्चर आप सभी के लिए शानदार तरीके से। देखो क्या होता है ना, देखो एक छोटी सी बात और बताता हूँ आप लोगों को, यहाँ तक जो बच्चे सीरियस होंगे वही देख रहे होंगे तो उन्हीं तक ये बात पहुँचेगी, बाकी तो ऐसे करे स्क्रॉल थोड़ा बहुत देखा निकल जाते हैं, उनका कुछ होता भी नहीं है। मेरा जो मकसद रहता है कॉन्सेप्ट वॉन्सेप्ट सिखाने का होता है, तो मैं बहुत डीप रिसर्च करके आता हूँ पहले। ये लेक्चर बना है, प्री वाला बना था तो पहले पूरा देखा है क्या क्या आया है लेटेस्ट, वो पहले से हमें नॉलेज भी होता है कि क्या क्या आया, इतना एक्सपीरियंस हो गया है, पूरा डीप रिसर्च करके फिर बहुत सारे क्वेश्चंस निकाले, कौन कौन सी लैंग्वेज आ सकती है, कहाँ कंफ्यूज हो सकते हो, क्या गलती हो सकती है, पूरा करके फिर यहाँ आते हैं। इतना करने में लगता है समय। और ऐसे लोग जो दो लोग बिठा के भाई पांच क्वेश्चन बना देना, पांच क्वेश्चन बन गए, बोर्ड पे आ गए और ऐसे ऐसे करके चले गए, वो वाली टीचिंग, इसलिए समय लगता है। पूरे दिन भर बैठ के पूरा मैंने पूरा सबसे देखो कई बार क्या होता है हिंदी में भी एरर होती थी पहले, अब नहीं होती है। इन क्लासेज में super concept series में हिंदी में भी एरर नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है। तो पहले मैंने क्वेश्चन छांट के दिए, ठीक है, पूरा पढ़ के कल शाम को ही पढ़े। उसके बाद में वो टाइप वाइप हुए, स्टाफ ने टाइप वाइप किया, हिंदी विंदी कन्वर्ट की उनकी ऑटोमेटिक तरीके से, जो भी सॉफ्टवेयर वॉफ्टवेयर से करते हैं वो लोग। फिर मैंने बैठ के खुद सारे क्वेश्चंस पढ़े एक बार कि कोई लिखा हुआ एरर तो नहीं है, बच्चे प्रैक्टिस करेंगे कहीं दिक्कत तो नहीं आएगी, ठीक है। उसके बाद में हिंदी चेक की, हिंदी में कुछ करेक्शंस करवाए, आप देखना हिंदी बिल्कुल करेक्ट जा रही है अपनी सारे क्वेश्चंस की, ठीक है। उस, उस सब में टाइम लगता है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा टाइम लगता है क्वेश्चन देखने में, क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, कोई कॉन्सेप्ट ना छूट जाए, कोई लैंग्वेज ना छूट जाए, कौन से बेस्ट ऐसे क्वेश्चन चॉइस करूँ मैं। पाँच सात क्वेश्चन ही पढ़ा सकता हूँ क्लास में, तो ऐसे पाँच सात क्वेश्चन पढ़ाऊँ जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी चीज़ें आ जाएँ जो आपके में कंफ्यूज कर सकती हैं। उस सब में टाइम लगता है, इसलिए रात को एक बज जाते हैं रिकॉर्ड करते करते, है ना। तो यही सब चीज़ें हो जाती हैं, तो समय लग जाता है। जैसे आज जब ये रात को मैं कर रहा हूँ, इस टाइम पे एडिट करके मेरे को अपलोड अपलोड के इस प्रोसेस पे जाना चाहिए था, लेकिन वही है, बस थोड़ा सा रिसर्च मेंस का कर रहे थे तो थोड़ा सा ज़्यादा उसका एक लास्ट में होमवर्क दूंगा, एक क्वेश्चन देखना आप करके मज़ा आ जाएगा आपको, ठीक है। अगर नहीं होगा तो फिर कमेंट्स करना, तो फिर मैं सॉल्व कराऊंगा। तो लास्ट का होमवर्क जरूर ट्राई करना। पंद्रह फ्लोर हैं, तीन अलग अलग बिल्डिंग है, कौन सी बिल्डिंग में कितने फ्लोर है कुछ नहीं पता है उसके अंदर। तगड़ा वाला मेंस का क्वेश्चन है, दिखता छोटा सा है लेकिन करोगे तब पता लगेगा आपको, यही नहीं पता लगा पाओगे इजीली तो कि कौन सी बिल्डिंग में कितने फ्लोर है, ठीक है। वो फ्लोर एंड फ्लैट टाइप है वो थोड़ा सा, लेकिन वो फ्लोर ही है, उसमें फ्लैट नहीं दे के बिल्डिंग दे दी है दो तीन बराबर में, ठीक है। तो वो क्वेश्चन भी दूंगा। तो बहुत अच्छे तरीके से पूरा वेल रिसर्च करके अच्छे अच्छे क्वेश्चन यहाँ पे लेके आया हूँ मैं। वो question S B I P O में आया हुआ क्वेश्चन है, वो भी बता देता हूँ आप लोगों को, ठीक है। लेकिन वो क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, तो एक बार मतलब मैं होमवर्क में दूंगा आप लोगों को, आप लोग करिएगा, फिर किसी क्लास में करेंगे हम लोग। लेकिन इतनी चीज़ें क्लियर होंगी ना उसको करूँगा कि यार ऐसे भी सोच सकते हैं, ऐसे भी सोच सकते हैं। इससे क्या शार्पनेस आती है पजल और सीटिंग अरेंजमेंट सॉल्व करने की, दिमाग में दिमाग की शार्पनेस बढ़ेगी, अपने आप क्वेश्चन वोश्चन सब सही होते चले जाएंगे, ठीक है। तो चलो भाई आ जाओ, अब क्या थे अपन लोग कहानी सुनने लग गए बीच में ही, डर की कहानी, डर थोड़ा कम हो गया अब, ठीक है, अंधेरा कायम है इसलिए। Q is 19 year old and two person are staying between Q and the one who is 30 year old. बोल रहा है Q is 19 year old and two persons are staying between Q and the one who is 30 year old. Q 19 साल का है, इसमें कोई वेकेंट वेकेंट तो नहीं है। 8 persons staying 8 storey building, हाँ वेकेंट वेकेंट नहीं है इसमें, ठीक है। तो Q आपका 19 साल का है और Q और जो 30 साल का है उसके बीच में दो लोग हैं, ठीक है, ऊपर नीचे भी हो सकते हैं। R is the youngest person in the group.
ठीक है, आर जो भाई साहब है यंगेस्ट पर्सन है। अब इसका मतलब ही क्या है, आर फर्स्ट फ्लोर पे आएगा। क्यों? नीचे से ऊपर एज बढ़ती जाएगी, क्वेश्चन ने दिया हुआ है भाई, बहुत आसान कर दी अपने लिए चीज। तो आर क्या आएगा, सबसे नीचे आएगा। ये नोट का ध्यान रखना है, इसको नहीं बोलना है अपने को। तो आर सबसे क्या आएगा, नीचे आएगा। ठीक है, अब मैंने यहाँ भी बोला ऊपर नीचे हो सकता है, ये नॉर्मल क्वेश्चन होता तो ऐसे लिखता मैं इसको, इसको यहाँ ऐसे नहीं लिखूंगा, इसमें फिक्स है ये चीज कि क्यू नाइनटीन यहाँ आएगा, एक दो छोड़ेंगे, एक दो छोड़ेंगे, थर्टी आएगा। क्यों ऐसे क्यों नहीं होगा? क्योंकि क्वेश्चन ने बोला हुआ है नोट में कि एज बढ़ती जाएगी ऊपर जाते हुए, तो उन्नीस वाला नीचे बैठेगा, तीस वाला ऊपर बैठेगा, कॉमन सेंस क्वेश्चन ने बोल दिया तो अपन ने कर दिया। ठीक है जी, आगे बढ़ो। फिर बोला है and one who is the eldest person is forty six year old. जो एल्डेस्ट पर्सन है, जो सबसे बड़ा है, वो 46 ईयर का है। अब बताओ 46 ईयर का है तो आठवें फ्लोर पे ही होगा, क्योंकि सबसे बड़ा सबसे ऊपर होगा। M is elder to Q and one person is between M and N. ये बोला है M is elder to Q, Q से एल्डर है एम, तो क्यू से ऊपर आएगा एम कहीं कहीं पे, तो एक तो ये लिख दिया। फिर बोला one person is between M and N, तो एम और एन के बीच में एक पर्सन होगा। अब एज नहीं पता तो अभी ऊपर नीचे का कुछ पता नहीं है, तो ये ऊपर नीचे होंगे हो सकता है। S is thirty five year old, S भाई साहब की जो एज है ना वो पैंतीस साल की है। चलो ठीक है जी, अब यहाँ से कुछ तो क्लियर हो रहा है। क्यू नाइनटीन अगर यहाँ आ जाए तो एक दो, यहाँ तीस साल आ जाएगा, यहाँ एस पैंतीस आ जाएगा। अभी क्लियर नहीं हुआ है। देखो मैं सोच क्या रहा था यहाँ पर कि आर यहाँ क्यू नाइनटीन आ सकता है, मान लेते हैं एक दो यहाँ तीस साल आ गया, तो पैंतीस इससे ऊपर ही आएगा, तीस से ऊपर तो पैंतीस यहाँ आएगा, फिर भी एक केस ऊपर बच रहा है, इसलिए मैं भूल गया। अगर ये पैंतीस यहाँ टिक जाता तो अपना काम बन जाता, लेकिन यहाँ नहीं बन रहा तो अभी आगे बढ़ जाते, कहीं ना कहीं तो बन ही जाएगा। The difference of ages between M and P is ten years. M और पी की जो एज है ना, उसके बीच का जो डिफरेंस है वो दस साल का है। देखेंगे अभी दस साल का है नहीं। Two persons are between T and P, T और पी के बीच में दो लोग हैं। ठीक है जी, ये देखो ऐसे क्वेश्चन आरआरबी में ज़्यादा आते हैं, इसलिए मैंने ऐसे क्वेश्चन ले लिए। इसमें थोड़ा सा लेवल जो शुरू में क्वेश्चन किए थे उससे कम है, लेकिन थोड़े से डिफरेंट तो लग ही रहे होंगे आप लोगों के, जैसे नोट वोट दिए हुए हैं, तो कर लेते हैं, एग्जाम में क्या पता आ जाए, कलर मेंस में आ जाए। ठीक है, इसलिए मैंने ऐसे क्वेश्चन भी डाल दिया ताकि आपको ये ना लगे कि मेंस में तो ऐसा ही आता है क्या, ऐसा कुछ नहीं है। मेंस में आरआरबी मेंस में ठीक ठाक ही रहता है लेवल, ज़्यादा ऊपर भी नहीं जाता है। The number of person lives above S is same as the below P. S भाई साहब के ऊपर जितने रहेंगे उतने ही पी के नीचे रहेंगे। चलो भाई, एस भाई साहब के ऊपर जितने लोग रहेंगे उतने ही पी के नीचे रहेंगे, ठीक है। अभी तो कुछ पता नहीं है। देखो एस के भी अपने पास में दो पोजीशन आई थी, या तो एस यहाँ आ सकता है या एस यहाँ आ सकता है, क्यू के हिसाब से निकाली थी ना अपन ने, ठीक है भाई। क्यू यहाँ आ जाए तो एक दो छोड़ के तीस यहाँ आ जाए तो एस थर्टी फाइव यहाँ आ जाएगा, क्यू यहाँ आ जाएगा तो एक दो छोड़ के तीस यहाँ आ जाएगा, थर्टी फाइव यहाँ आ जाएगा, और तो ऊपर कहाँ जाएंगे फिर, जगह ही नहीं है, ठीक है। तो क्यू की दो पोजीशन हो सकती है, एस की उसके हिसाब से दो पोजीशन हो सकती है। एस अगर यहाँ आ जाएगा, एस के ऊपर एक पी यहाँ आ जाएगा, एस यहाँ आ जाएगा तो पी यहाँ आ जाएगा। तो अभी कुछ बैठ नहीं रहा हिसाब किताब, है ना। देखें आगे बढ़ते हैं एक बार। One person is sixteen year old, एक बंदा जो है ना वो सोलह साल का भी है, तो सोलह साल लिख देते हैं यहाँ पे साइड में, सोलह साल होते हैं, क्लियर हो गया मामला। देखो सोलह साल का मतलब क्यू के नीचे भी एक बंदा आएगा भाई, नीचे आएगा सोलह साल वाला, कहीं सोलह के बीच में और कहीं होगा, तो मैं मान लेता हूँ कि उन्नीस से नीचे सोलह ही है, क्योंकि इतने लोगों की गुंजाइश ही नहीं है बीच में। तो मान लेते हैं सोलह यहाँ बैठ गया, फिर क्यू उन्नीस यहाँ बैठ गया, फिर एक दो थोड़ा तीस यहाँ एस पैंतीस, इसके अलावा और कोई चांस नहीं बन सकता, क्योंकि फिर फोर्टी सिक्स से ऊपर थोड़ी जाएंगे। तो यहाँ सोलह बन गया, यहाँ क्यू उन्नीस बन गया, एक दो छोड़ेंगे यहाँ कितना आ जाएगा तीस आ जाएगा, और यहाँ पर एस पैंतीस आ जाएगा। सारा मामला सेट हो गया, ठीक है। अब एस के ऊपर जितने पी के नीचे उतने, लो जी, ठीक है। तो ये भी खत्म। टी और पी के बीच में दो लोग रहेंगे, तो एक दो करके टी यहाँ रह जाएगा, ठीक है। अगर एज निकालना चाहूँ अब मैं, एम और पी की एज, अच्छा क्यू के ऊपर एम रहेगा तो एम यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, तो अभी कुछ कह नहीं सकते। अच्छा पी की एज आ गई सोलह, एम ऊपर रहेगा तो सोलह से तो ज्यादा ही आएगी, दस का डिफरेंस है, इसका मतलब एम की एज कितनी होगी, छब्बीस होगी कि नहीं होगी? भाई सोलह था, सोलह और छब्बीस में दस का अंतर हो सकता है, सोलह छह में भी हो सकता है, लेकिन छह साल थोड़ी होगी, एम एम तो ऊपर आएगा ना, तो ज्यादा ही होगी सोलह से, तो छब्बीस साल एम की एज आएगी, छब्बीस साल आपकी, ठीक है। तो एम के लिए तो जगह ही एक बचती है ये वाली, एम की एज छब्बीस साल, और तो एज लिखी हुई है, एम भी आ गया आपका, ठीक है। अब दो बंदे बच गए, ये भी हो गया, ये सारी इंफॉर्मेशन काम में। एम और एन के बीच में एक व्यक्ति रहेगा, नीचे तो रह नहीं सकता, एक ये एन भी आ गया, लो सारा क्वेश्चन ही सोल्व हो गया, तो ये भी हो गया खत्म, ठीक है। अभी एक चीज देखेंगे, अब आप लोगों का एक बंदा बच गया, नाम दिए हुए हैं क्या सबके, M N O P Q R S T, M N O नहीं आया तो ओ यहाँ आ जाएगा, ठीक है। दो एज बच गई, अभी आगे देखते हैं आ जाएगा तो। T is not twenty nine year old, टी जो भाई साहब है ना वो उनतीस साल का नहीं है, ये क्वेश्चन ने बोला है अपने को। The one who is youngest is eleven year old, जो यंगेस्ट है वो ग्यारह साल का है। ये लो जी, यंगेस्ट की एज आ गई, ठीक है। No two persons have the same age, दो लोगों की सेम एज नहीं हो सकती, क्वेश्चन ने बोल दिया। अब मुझे बताओ टी की एज क्या हो सकती है? छब्बीस और तीस के बीच में दो ही चीजें आती हैं। छब्बीस और तीस के बीच में क्या आता है? एक तो सत्ताईस आता है, एक अट्ठाईस आता है। इन दोनों में से कौन सी एज होगी भी? सत्ताईस और अट्ठाईस, है ना। उनतीस भी आता है, उनतीस नहीं लिखा मैंने क्योंकि उनतीस के लिए तो क्वेश्चन ने मना कर दिया। तो सत्ताईस और अट्ठाईस में से यहाँ एज आएगी। अब कई लोग कंफ्यूज जाएंगे, क्यों भूल गए? इन्फॉर्मेशन अगर लिखोगे तो याद रहेगी। ओड फ्लोर पे ओड एज, इवन फ्लोर पे इवन एज, इसी चीज के लिए बोला था इसने। बाकी तो कहीं ओड इवन काम में नहीं आया अपने को, ठीक है। अगर काम में लेते तो शायद और भी जल्दी हो जाता है, क्यू वाला कंफ्यूजन भी दूर हो जाता, क्यू यहाँ आता ही नहीं, पहले ही आ जाता। ये सोलह देने से पहले क्यू का पता लग जाता, क्यू यहीं आएगा, है ना। जो अपन क्यू के केस बना रहे थे ना, एस के क्यू के, वो पहले ही पता लग जाता अपने क्यू यहीं आना था, तो और भी ईजी हो जाता। लेकिन अपना वैसे भी हो गया, जैसे अपन ने निकाला वैसे भी हो गया, ठीक है। अगर नहीं समझ में आता तो फिर ध्यान देते उसके ऊपर, अगर नहीं निकलता वैसे तो उसके बिना ही निकाल लिया अपन ने। तो यहाँ पर क्या हो सकता है, ओड होगी, तो ओड सत्ताईस अट्ठाईस में से कौन सा है? सत्ताईस, क्योंकि ओड फ्लोर है तो ओड एज होगी। तो भूलना नहीं है, छोटा सा नोट कोई भी दिया गया उसको भी नहीं भूलना है, ठीक है। तो उम्मीद है समझ में आया होगा, पूरा एज भी निकल गया, सब कुछ निकल गया। नोट ध्यान में रखना है, वो थोड़ी सी अलग बात थी, इसलिए ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करवा दिया। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, ध्यान से समझ लो, देख लो भाई क्या बोल रहा है क्वेश्चन आप सभी को सामने, ठीक है। हिंदी में एक बार देख लो, स्क्रीनशॉट लेना ले लो, फिर मैं स्टार्ट करता हूँ, पॉज करके देख लेना, ठीक है भाई। मैं साइड में हूँ, अब मैं आ रहा हूँ। किसी को देखना हो तो पॉज करके देख लिया करो, क्वेश्चन पूरा हिंदी में पढ़ना हो तो, क्योंकि पॉसिबल नहीं है कि मैं हिंदी में रखूँ। जैसे इसमें तो रख दिया, अब इसमें कैसे हिंदी में रखूँगा, पिछले वाले क्वेश्चन में रख दिया था। अब देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, eight persons L M N O P Q R S are working on an eight storey building there where ground floor is numbered as one, top floor is numbered as eight. Each person works on a different floor and also ordered different snacks from the restaurant, which aloo tikki, masala vada, noodles, pizza, pakoda, pav bhaji, sweet corn, samosa. They also drink different varieties of drink from CCD machine, tea, coffee, lemon tea and soup. ठीक है, तो भाई साहब यहाँ पे दो दो तीन तीन वेरिएबल आ चुके हैं। बोल रहा है कि आठ व्यक्ति हैं, आठ फ्लोर पे रहते हैं, वेकेंट वेकेंट का चक्कर नहीं है इसके अंदर, ठीक है। और ये आठ लोग ना आठ टाइप के अलग अलग फास्ट फूड खाते हैं, आलू टिक्की, मसाला वड़ा, नूडल्स, पिज्जा, पकौड़ा, पाव भाजी, स्वीट कॉर्न, समोसा, ऐसे करके। They also drink different varieties of drink from CCD machine. CCD की मशीन लगी हुई है, उसमें से वो ड्रिंक भी करेंगे, ठीक है। क्या क्या ड्रिंक करेंगे? ये जो आठ लोग हैं ना, इनमें से तीन लोग तो टी पिएंगे, चाय पिएंगे भाई, दो लोग कॉफी पिएंगे, ठीक है, और यही दो लोग क्या सूप भी पिएंगे। Two percent drink coffee and soup each, यानी कि दो लोग ही सूप पिएंगे, इस लैंग्वेज का मतलब ये, ध्यान दीजिएगा। And one person drinks lemon tea, ठीक है, ऐसे लिखा हुआ है आप लोगों का। चलो भाई अब आ जाते हैं आगे, ठीक है। हिंदी में देखो साफ लिखा हुआ है, दो व्यक्ति कॉफी और दो व्यक्ति सूप पीते हैं, ठीक है। ये मैंने करवा दिया था ताकि कंफ्यूजन ना रहे। इसमें two percent drink coffee and soup each, इस लैंग्वेज का मतलब है कि दो परसेंट कॉफी पीते हैं और दो ही सूप पीते हैं, तो तीन दो पाँच दो सात और एक आठ लोग हो गए। अब आ जाते हैं यहां से, ठीक है। पहले तो आठ फ्लोर बना लेते हैं अपन लोग, और आठ फ्लोर पे दो वेरिएबल हैं, तो मेरे पास तो इस पेज पे तो अगर एक केस में एक क्वेश्चन होगा तो एक केस ही बना पाऊंगा मैं, अगर दो केस बनेंगे तो फिर खाली पेज लेके बनाएंगे, ठीक है। थोड़े वीडियोज हो सकते हैं धीरे धीरे आए, क्योंकि अगर देखो क्वालिटी का काम चाहिए आप लोगों को, अच्छे से सब कुछ सीखना है, सब कुछ चीज़ें, तो उसमें थोड़ा सा समय मुझे भी देना पड़ता है चीज़ों को। यहाँ पे फ्लोर नंबर लिखेंगे, यहाँ पे नाम लिखेंगे, यहाँ पे फास्ट फूड का नाम लिखेंगे, और यहाँ पे भाई साहब टी कॉफ़ी चाय जो भी पी रहे हैं वो लिखेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ फ्लोर हो गए भाई, ठीक है। कितने फ्लोर हो गए? आठ फ्लोर हो गए अपने। अब आ जाओ, देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है। क्वेश्चन में जो पहले जो नोट बोले थे अपने, जो अपन ने छोड़ दिए भाई जगह नहीं है इसलिए ये चीज़ें हटा दी, तो इसमें क्या था, इसमें एक ये चीज़ है कि सब लोग फास्ट फूड खा रहे हैं, ये कर रहे हैं, टी चाय समोसा पी रहे हैं। तो यहाँ पे क्या थी, ये देख लो कितने लोग क्या कहते हैं, तीन लोग चाय पियेंगे, टी आपका तीन लोग पियेंगे, ठीक है, और आप लोगों का कॉफी और सूप दो दो लोग पियेंगे, कॉफी दो, सूप दो और लेमन टी एक व्यक्ति पिएगा। ये आपकी जानकारी दी हुई है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, चलो जी भाई। There are three floor in between the one who ordered masala vada and Q. Both of them work on an odd numbered floor. ये अलग अलग फ्लोर पे काम कर रहे हैं भी लोग, ठीक है ना, उस हिसाब से बोल रहे हैं। तो ये क्या बोला इसने, क्यू और मसाला वड़ा वाले के बीच में कितने फ्लोर हैं, थ्री फ्लोर है।
क्यू और मसाला वड़ा को एम भी लिखूंगा मैं, इनके बीच में तीन फ्लोर हैं और ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, और दोनों के दोनों ओड फ्लोर होंगे, दोनों के दोनों क्या होंगे, ओड फ्लोर होंगे। ठीक है, चलो। L works immediate above O, L जो है वो ओ के इमीडिएट अबव काम करेगा। ठीक है, एस ड्रिंक्स टी, एस जो भाई साहब है वो चाय पियेंगे, इधर लिख देता हूं, एस जो भाई साहब है वो क्या पियेंगे, चाय पियेंगे। The one who ordered pakora also drink soup. ठीक है, जो पकोड़ा ऑर्डर करेगा वो सूप पिएगा। हम्म, पकोड़े का काम चल रहा है आजकल, है ना। जो पकोड़ा खाएगा वो सूप भी पिएगा। ठीक है, पकोड़ा पे बड़े वो हो रहे हैं ना, पकोड़ा सब देखते ही वही याद आता है, तलो पकोड़े, जितने भी जवान लोग हैं, नए नए पढ़े लिखे लोग हैं। Both the persons who drinks coffee works on two consecutive floors. जो दो लोग कॉफी पीते हैं ना वो दो कॉन्जिक्यूटिव फ्लोर पे रहेंगे, यानी ऊपर नीचे ही रहेंगे, अगल बगल में रहेंगे बिल्कुल। तो यहाँ पर इंडिकेशन दे दिया मैंने कि कॉफी, अरे ये ऐसे मत समझ जाना कि ये ऊपर नीचे कहीं ऐसे ना समझ जाए अपन, ये ऊपर नीचे रहेंगे, तो ऐसे थोड़ा साइड में लिखता हूँ मैं इसको। वो क्या था भाई, हू ड्रिंक्स कॉफ़ी, वो पकोड़ा और सूप, पकोड़ा वाला सूप पिएगा, ये ऐसे साइड में लिखो भाई, ठीक है ना। और ऐसे लाइन खींच के लिख देता हूँ, नहीं तो ऐसे नीचे लिखा रहता तो समझ जाएंगे ना, एल ओ की तरह ऊपर नीचे तो नहीं है कहीं, बाद में थोड़ी याद रहता है क्या पढ़ा था अपन ने, तो ध्यान रखना है। कॉफ़ी वाले ऊपर नीचे आएंगे, ये अपन ने लिख दिया, ब्रैकेट लगा देंगे तो यानी कि ऊपर नीचे आएंगे, याद रह जाएगा, बस लिखने का तरीका है। N ordered sweet corn and lives below the one who ordered samosa. ठीक है, तो समोसा वाले के नीचे कौन आएगा, एन आएगा, जिसको स्वीट कॉर्न पसंद है, जो स्वीट कॉर्न ऑर्डर करेगा। Sweet N ordered sweet corn and lives below the one who ordered samosa. अभी तक कुछ नहीं लिख सकते इसमें अपन, कहानी है, लिखते चले जाओ धैर्य से, आगे बढ़ते चले जाओ। P drinks neither tea nor coffee and works on any floor below Q. Q के नीचे पी करेगा कहीं ना कहीं काम, ये क्यू के बराबर में लिख देता हूँ इंफॉर्मेशन ताकि याद रहे, क्यू का लिंक करना हो तो कुछ कर ले। ठीक है, P drinks neither tea nor coffee, और ये जो पी है ना, पी टी और कॉफी कुछ नहीं, दोनों में से कुछ भी नहीं पिएगा।
ठीक है, आगे बढ़ो। The one who works on lower most floor ordered pav bhaji. ये लो जी, अब इसमें कुछ लिखा जाएगा कि जो सबसे नीचे वाला भाई साहब है ना वो पाव भाजी ऑर्डर की है उसने, तो पाव भाजी को पी भी लिख लेता हूँ, ठीक है। Only the person who work on even number floor drinks tea, सिर्फ इवन नंबर वाले ही चाय पियेंगे भाई, ठीक है। तो इवन नंबर वाले ही चाय पियेंगे। अब इवन नंबर दो चार छः आठ, इनमें से तीन जगह पे चाय ही आएगा, क्योंकि चाय तीन पीने वाले तीन लोग हैं। एक सेकंड रुको, यहाँ लिख देता हूँ, टी जो है वो इवन नंबर पे ही आएगा। The one who works on fourth floor ordered pizza, जो फोर्थ फ्लोर वाला है ना वो भाई साहब पिज्जा खाएँगे भाई, but did not drink tea, ये चाय नहीं पिएगा भाई, ये चाय नहीं पिएगा तो काम हो गया अपना। चाय पीने वाले तीन हैं और इवन नंबर पे आएँगे, तो एक तो इवन नंबर कट गया, तो दो छः आठ ही बचे, यहाँ चाय वाले ही आएँगे। तो यहाँ भी भाई साहब चाय पियेंगे, यहाँ भी भाई साहब चाय पियेंगे और यहाँ भी भाई साहब चाय पियेंगे जी। Neither O nor L ordered pizza, O और एल पिज्जा ऑर्डर नहीं करेंगे, मत करो भाई। M drink soup and both the person who works on a floor which is immediately above and immediately below him drinks tea. ये बोल रहा है एम सूप पिएगा और एम के इमीडिएटली ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों चाय पिएंगे। अब ऊपर नीचे चाय के बीच में तो एक ही जगह है ये वाली, और कोई जगह नहीं है, इसका मतलब एम यही आएगा। और क्या पिएगा भाई, सूप पिएगा। एम यहाँ आते ही अपने को एक बात और पता लग गई, एम ओड नंबर पे आ रहा है, देखो ओड पे आ, नहीं एम के बारे में नहीं है भाई ये वाली बात, तो एम के बारे में कुछ और था क्या, कुछ नहीं है, तो मसाला वड़ा है ये, तो एम थोड़ी है कोई। आगे बढ़ जाते हैं, नहीं है तो एक सेकंड, सूप यहाँ नहीं लिखेंगे, ड्रिंक जो करेगा वो यहाँ लिखेंगे, ठीक है, यहाँ तो फास्ट फूड लिखेंगे ना। M drink soup and both the person who works on floor which is immediately above and immediately below him drink is tea. तो टी वाले ऊपर नीचे होंगे एम के, तो लिख दिया भाई। Samosa is ordered with coffee but not ordered by Q. Hmm, samosa जो है कॉफी के साथ ऑर्डर होगा, लिख देते हैं भाई समोसा कॉफी के साथ, यही लिंक कर दो रे यार, कौन लिखेगा, ठीक है। Samosa is ordered with coffee but not ordered by Q, ठीक है, और समोसा क्यू ऑर्डर नहीं करेगा, तो क्यू का काट दिया भाई यहाँ पर, ठीक है। तो अभी कुछ पता नहीं है, आगे बढ़ते हैं फिर। Only one person in between the floor of the one who ordered noodles and L.
एल और नूडल के बीच में एक फ्लोर है। सारी इंफॉर्मेशन आ गई, ये टी वाली इंफॉर्मेशन ख़त्म हो गई। देखो इसके बाद में जो भी इंफॉर्मेशन बची है उसके बारे में सोचते हैं। देखो सबसे ज़्यादा इंफॉर्मेशन कौन सी ऐसी लग रही है जो काम में आ सकती है, तो सबसे ज़्यादा देखो डायरेक्ट तो कुछ बोल नहीं रहा है कौन से फ्लोर पे क्या आएगा, तो ज़्यादातर क्यू के बारे में ही देखो प्लेसिंग ज़्यादा है और पी के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है क्यू के साथ में। क्यू और एम वी दोनों मसाला वड़ा जो है ना वो ओड नंबर पे आएंगे। तो अब देखो क्यू के बारे में सोचते हैं अपन, क्यू एक नंबर पे आ सकता है क्या? भाई एक तीन पाँच सात पे आ नहीं सकता, तो एक तीन पाँच तीन ही पोजीशन बचती है, तो दिमाग में सोच लो। क्यू एक नंबर पे आ सकता है? नहीं आ सकता। क्यों? क्यू के नीचे पी आएगा, पी कहाँ आएगा फिर? ठीक है, क्यू अगर तीन नंबर पे आ जाए तो एक दो तीन छोड़ के यहाँ मसाला वड़ा आ सकता है, ठीक है जी आ जाएगा। ठीक है, क्यू पाँच नंबर पे सोचा तो एक दो तीन छोड़ के यहाँ मसाला वड़ा नहीं आ सकता, ऊपर कहाँ आ जाएगा? तो क्यू पाँच नंबर पे भी नहीं आ सकता, सात नंबर पे वैसे ही बैठा हुआ है, तो क्यू एक नंबर नहीं आ सकता, पाँच नंबर नहीं आ सकता, सात नंबर नहीं आ सकता, तो ओड क्या बचा? यही बचा। तो मसाला वड़ा कहाँ आएगा? एक दो तीन छोड़ के मसाला वड़ा यहाँ आ जाएगा। ठीक है, क्यू के नीचे पी आएगा कहीं न कहीं पे, और पी चाय और कॉफ़ी नहीं पिएगा, तो क्यू के नीचे पी यहाँ आ नहीं सकता क्योंकि ये चाय पिएगा, तो पी यहाँ आ जाएगा। तो ये सारी इंफॉर्मेशन काम में आ गई। ठीक है, अब आ जाते हैं आगे, एम के बारे में भी सारी इंफॉर्मेशन आ गई। ठीक है, समोसा कॉफ़ी के साथ खाया जाएगा और क्यों नहीं खाएगा, तो समोसा और कॉफ़ी दो जगह लगातार खाली चाहिए, या तो ये है या ये है, यही दो जगह हैं जहाँ समोसा और कॉफ़ी दोनों आ सकते हैं, और कोई जगह ही नहीं है। देखो समोसा कॉफ़ी लगा दोनों साथ में आ जाए, समोसा कॉफ़ी आएंगे ना, यहाँ आ नहीं सकते क्योंकि क्यों समोसा कॉफ़ी नहीं खाएगा, तो यहाँ आएगा समोसा और समोसा के साथ चलेगी भाई साहब कॉफ़ी, और कॉफ़ी दोनों कॉन्जिक्यूटिव फ्लोर पे आएंगी, तो कॉफ़ी यहाँ आ जाएगी। चलो जी, कितनी सारी इंफॉर्मेशन एक साथ हो गई। समोसा से नीचे एन स्वीट कॉर्न आएगा, तो समोसा के नीचे ऐसी जगह, यहाँ एन नहीं आए, नहीं स्वीट कॉर्न नहीं आ सकता, यहाँ भी नहीं, एक ही जगह बचती है, एन और स्वीट कॉर्न की जगह ये बची हुई समोसा के नीचे। ये सारी इंफॉर्मेशन अपनी काम में आ गई। ठीक है, अब दो जगह बची है, एक जगह सूप आएगा, एक जगह लेमन टी आएगा, तो अभी पता नहीं है कुछ, आगे देखते हैं। पकोड़ा आपका सूप के साथ चलेगा, तो देखो पकोड़ा ना तो यहाँ आ सकता है ना यहाँ आ सकता है। ठीक है, पकोड़ा सिर्फ यहीं आ सकता है क्योंकि यहीं पे सूप आ सकता है और कोई जगह नहीं है पकोड़ा के साथ सूप आ जाए, क्योंकि दो जगह जो दोनों खाली है ना वो यही है, पकोड़ा और सूप। ये आ गया, ये अगर सूप आ गया तो ये लेमन टी आ जाएगी, ठीक है, तो ये लेमन टी वाला मामला तो सारा खत्म हो गया, ये भी हो गया। एस आपका चाय पिएगा, तो ये जो जितनी भी जगह एस या तो यहाँ आएगा या यहाँ आएगा, अभी कुछ कह नहीं सकते। एल के एक छोड़ के नूडल आएगा, ठीक है। अब देखो नूडल की जगह या तो यहाँ बचती है या यहाँ बचती है, ठीक है। अगर नूडल यहाँ आ जाए, ठीक है, नूडल मान लो नूडल यहाँ आ जाएगा तो एल यहाँ आ जाएगा, ओ यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अगर नूडल यहाँ आ जाएगा तो एल यहाँ आ सकता है क्या? एल और ओ आ ही नहीं सकते यहाँ पे, ठीक है। या फिर ऐसे सोच लो, एल और ओ या तो यहाँ आएंगे लगातार या यहाँ आएंगे, उसके साथ में इसको भी सोचना है, इसको भी सोचना है। मान लो एल और ओ यहाँ आ गए तो एल यहाँ आ गया तो यहाँ नूडल्स आ ही नहीं सकता, नीचे वैसे नहीं आ सकता, इसका मतलब एल और ओ यहीं आएगा, समझ गए। एल अगर यहाँ आ गया तो एक छोड़ के नूडल्स यहाँ आ जाएगा, आ गया कि नहीं आ गया नूडल, ठीक है। अब भाई साहब एक तो फूड बच गया और एक आदमी बच गया, कौन? अच्छा एस आपका चाय पिएगा, तो इन दोनों जगह में से एस कहाँ आएगा? चाय वाली जगह यही बची है तो एस यहाँ आएगा। अब देखो व्यक्ति कौन कौन थे भाई, L M N O P Q R S, L M N O P Q R S, R बच गया भाई, आर यहाँ आ गया। चार्ट में देखते हैं भाई, आलू टिक्की पहले बारी दे रखा, ये नहीं आया अब तक, तो आलू टिक्की को शॉर्टकट में एटी लिख देते हैं अपन, आलू टिक्की। ये बन गया भैया आपका आराम से क्वेश्चन, ठीक है। तो अगर सुलझे हुए तरीके से बनाओगे तो आराम से चीज़ें बनेंगी, लिंक करके चलो। और जो पहले लेक्चर में आपको बेसिक बताए थे ना कि ये फिक्स इन्फॉर्मेशन होती है, इसको ऐसे काम में लेते हैं, ये ज़्यादा प्लेसिंग वाली इन्फॉर्मेशन ऐसे काम में होती है, उनके बारे में अच्छे से सोच के काम करो, तब जाके अच्छे से बनेगा, ठीक है। अब बहुत लेट हो चुकी है तो लेक्चर का आप समापन की ओर बढ़ते हैं। ये क्वेश्चंस आप सभी लोग कर लेंगे। एक बहुत ही शानदार सा होमवर्क मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। ये आप होमवर्क में करके आएंगे, आगे किसी क्लास में डिस्कस करेंगे इसको। अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। स्क्रीनशॉट नहीं ले पाते हो अच्छे से, मान लो नहीं दिख रहा है स्क्रीनशॉट में, तो आपको बताया हुआ ये दूसरा इलाज क्या है। जैसे ये लेक्चर अपलोड होगा उसके थोड़ी देर बाद में यहीं टेलीग्राम पे ये पीडीएफ पूरा का पूरा अपलोड हो जाएगा, पूरा नोट्स अपलोड हो जाएंगे क्लास के। तो आप इस यहाँ पर स्कैन करके या फिर अंशुल सर सर्च करके यहाँ पर टेलीग्राम पे जा सकते हैं, जहाँ पे आपको क्लास के नोट्स मिल जाएंगे। इसके अलावा आपके 200 स्टूडेंट तक जो कोड बढ़ाया है मैंने बैचेज के ऊपर, फर्स्ट 100 उससे 20% के डिस्काउंट का फ़ायदा ले सकते हैं। ये सारे कोर्सेज अपन ने लॉन्च किए हुए हैं। 25 तारीख से आपका क्या आ रहा है, नया बैच आ रहा है 25 जून से, और 25 जून को ही हम लोग रात 8 बजे अनाउंसमेंट लेके आ रहे हैं आप सभी के लिए, ibps rrb के स्पेशल अनाउंसमेंट, ठीक है।
तो 25 जून को रात 8 बजे हमारे साथ में Bankers Point YouTube Channel पर जुड़ना ना भूलें। कोर्सेज वगैरह के Bankers Point 2.0 एप्लीकेशन पे ही लेने हैं और कहीं नहीं लेने हैं। अपनी सिर्फ एक ही ऑफिशियल एप्लीकेशन है Bankers Point 2.0। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलता है इसका, डायरेक्ट जाओ डाउनलोड करो, ऐप स्टोर पे लिखो Bankers Point 2.0, उसी कोर्स वहीं के ऊपर आपको जाना है। पूरा लाइव बैच भी पढ़ाया जाएगा, रिकॉर्डेड, बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। कोई डाउट वगैरह है तो इस नंबर पे कॉल कर सकते हो। रात को 1 बजे 2 बजे ऐसे कोई कॉल नहीं करेगा, ठीक है। सुबह 10 बजे से लेके शाम को 5-6 बजे तक आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। उस टाइम पे स्टाफ अवेलेबल रहता है, ठीक है। ये 2 नंबर आपके हेल्प के लिए दिए हुए हैं। अगर कोई रिप्लाई ना करे तो व्हाट्सअप करके छोड़ देना, रिप्लाई आ जाएगा कुछ समय बाद में, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस थे आप लोगों के। ये आपका होमवर्क का क्वेश्चन है, ठीक है। इसको आप करिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके अगर किसी से हो जाए तो कमेंट में आंसर करिएगा इसका, ऐसे सीक्वेंस वाइज कर दीजिएगा। एटलीस्ट इतना ही बता दीजिएगा कमेंट के अंदर कि सर एक्स में कितने फ्लोर हैं, वाई में कितने फ्लोर हैं, जेड में कितने फ्लोर हैं, ठीक है। उसी से पता लग जाएंगी चीज़ें, ठीक है। किसी क्लास में सॉल्व करेंगे उसके लिए मैंने ये पहले से सिस्टम बना रखा है, तो कभी करेंगे इस क्वेश्चन को भी सॉल्व। ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को पीडीएफ के साथ टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, इसके ऊपर जो बेस्ट क्वेश्चन है वो भी। चलो भाई, तो आज के लिए इतना ही है, ठीक है। एक छोटी सी चीज़ और याद दिला देता हूँ जो मैं भूल गया था याद दिलाना। ये आप लोगों की Class 2 है super concept series के अंदर, ठीक है। इसके बाद में Class 1 अगर किसी ने नहीं देखी है तो लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, जाके देख लेना, बेसिक कंसेप्ट वहां से क्लियर हो जाएंगे। फिर ये देखना और भी अच्छे से समझ में आएगा। अगर ये कम समझ में आया ना किसी के, पूरा लेक्चर देख लिया नहीं पता था, मान लो शुरू में ध्यान नहीं दिया, Class 1 देख के फिर देखना इस लेक्चर को, पूरा समझ में आएगा फिर और भी ज़बरदस्त तरीके से। नेक्स्ट आएगी Class 3 floor and flat puzzle की। यहाँ फ्लोर एंड फ्लैट का बहुत शानदार तरीके से बेसिक समझेंगे हम लोग। मतलब कई बार फ्लोर एंड फ्लैट में डायरेक्शन से फ्लोर निकल जाता है, फ्लैट निकल जाता है, वो सारी चीज़ें मैं एक बार में ही बता दूंगा शुरू के आधे घंटे में। कभी फिर लाइफ में कंफ्यूजन नहीं होगा आप लोगों को फ्लोर फ्लैट के अंदर, बेसिक्स के अंदर। उसके बाद में ज़बरदस्त तरीके से प्रैक्टिस करेंगे इसकी, प्री लेवल का हर टाइप का कॉन्सेप्ट क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो वेट कीजिएगा, चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिल जाए। फिर फोर्थ क्लास के अंदर फ्लोर एंड फ्लैट का मेंस का मटेरियल देखेंगे, ठीक है। आजकल मेंस के अंदर ज़्यादातर फ्लोर एंड फ्लैट का ही आ रहा है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको लगा हो कि मेहनत करके आपको हमने समझाया है तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक, अपने जो भी साथी स्टूडेंट हैं उन तक हमारे ये लेक्चर्स पहुंचाइए, ताकि उन तक भी हमारी, अ, जो भी मेहनत है वो पहुंच पाए। और ऐसे ही आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिए, एग्ज़ाम नज़दीक है, अब खुद का ध्यान रखिए और अच्छे से तैयारी करते रहिए। फिर मिलेंगे एक शानदार लेक्चर के साथ में। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thank you so much.